आरामा, हरे, हरे, खुशना, हरे, खुशना, हरे, हरे हरे क्रिष्णा अरे क्रिष्णा हरे क्रिष्णा हरे Hare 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 Krishna Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, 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 Hare Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare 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 Hare, Hare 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 I know that today is the Eka Adasi and many of the devotees are fasting. But हम शुरिदाम विरिंदावन में आये हैं, तो रिदेश से महामंत्र उचारन करना चाहिए, प्री जोर से. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, शुष्वागत है, शुरी, गोविन जी, मूल जी, घगड़ा परिवार द्वारा आयजित, इस पवित्र शुष्विधाम विरिंदावर में भागवत कथा का ये जो सुन्दर आयोजन, हम पिछले छे दिन से लगातार शवण कर रहे हैं. और आज इस सबस्तम दिवस में आप सबका हम पूना यहाँ पर सुवागत करते हैं और विशेश सुवागत करते हैं हम इस ग्रेश लाल गोईन प्रभुजी का, जो कि पिछले छे दिनों से लगातार हम सबको भगवान के इस विवित अवतार, उनकी कथा शवण कर आकर हम स करते हैं कि आप सब यहाँ पर अपना अनमोल समय निकालकर यहाँ पर उपस्तित हुए और यह भागवत कथा शवण कर रहे हैं तो आज इस कथा का सब्तम दिवस हैं और मैं निवेदन करना चाहता हूं हमारे बीच में हीनल प्रभु द्धा धवल प्रभु है हमारे इस माला पहनाएंगे यहाँ पर आकर आये महामंतर से उनका अभिवादन करेंगे रे क्रिष्णा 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 तो श्रीमत भागवत कथा का यह सब्तम दिवस जहांपन हम श्री दिशा उतार की कथा को श्रमण कर रहे हैं और आज इस सब्तम दिवस के अंतरगत जो सेश अउतार बाकी है हम उसका श्रवन करेंगे और क्योंकि आज अंतिम दिवस है तो प्राय भग्दों के मन में ये लाल सा होती है जिग्या सा होती है कि अब आने वाले समय में भागवत कता फिर से कब हमें सुनने मिले तो इसके लिए आप सबसे निवेदन है कि फिर सुनने में यूड़ आप सबस्क्राइब अनौरूण सुनने में यूट्वारा फ्राइब आप सबस्क्राइब करने आप से निरंतर या अमृत दारा वाही का रूप से आपको मिलती रहेगी जैसे कहम देखते है कि ये 390 बागवत कता है और आने वाले दिनों में भी प्रभुजी की कथा है इस प्रकार निरंतर है तो आप सब से निवेदन है कि आप इस हमारे सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल जिसका नाम है लाल गोविंदास इसको आप अवश्य फोलो करें शेयर करें और आप सब इसका हम सब को आज ये साथ दिन का उसर मिला जहां पर हमने भागवत कथा श्रवन की तुसम एक्स्टेंट इन वी आल वट रेलिस्ट और इसको निरंतर हम को सुनते रहना चाहिए जैसे कि भागवतम में कहा गया है तो इसलिए आप सब से अनुरोध है कि आप सब भागवत कथा श्रवन करते रहिए और बहुत संदर व्यवस्ता है ये नो सोचल मीडिया के मादयम से आज हम संपर्क मेरे सकते है श्रवन कर सकते है तो आप सब से नुरोध है कि आप इस सोचल मीडिया प्लेटफरम का लाब लीजे और साथ ही साथ if you want to get continuous you know reminder from our perfect sewa team so make sure कर ये नमबर reminders मिलते रहेंगे ताकि आप इस प्रकार कथा के संपर्क में बने रहें सो इसी आसा के साथ एक और निवेदर ने आप सभी कि भागवत कथा श्रवन करते हुए जैसे प्रभूजी प्राय हम सब को आलेड करते रहते हैं कि you know make sure करे कि हम सोन आ जाए पहले तो कथा में और इस आसा के साथ में हम इसी आसा के साथ निवेदर करना चाहते हैं इस ग्रेस श्रीमान लाल गोईन पोजी से कि वे इस सत्तम दिवस की कता को हम सब को श्रवन कर आए निवाद हरे कृष्णा Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare वे दानू धरते जगन्ति वहते भूगो लमूद वीप्रते देत्यम् दार्यते बलिम् शलयते शत्रशयं कुर्वते पोलस्तम जयते हलं कलयते कारोण्यमा तन्वते लेच्छान मूर्चयते दशाद शिक्रिते कृष्णायतू ब्यां नमा जय जय श्री राधारमन जय जय नवल गिशो जय जय गोपी चित चोर प्रभो जय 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 माखन चो जय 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 माखन चो से कृष्णा चंड्रवगवान की जय शिदश अवतार की जय शिदाम्रिंदावन की उपस्थित भगवत कथा अनुरागी पदारे हुवे भगत वरिंदे इस सवा को परम सुशोबीत करने वाले बागवत कथा रसिक वरिष्ट भगत गान दूर दूर से देश विदेश से आधुनिक उपकरणों के माध्यम से जैसे की धर्म संदेश चेनल आस्था चेनल यूट्यूब फेस्बूक आधी के माध्यम से इस कथा का श्रवण करने वाले समस्त शुरोता गान इवाम यह सुन्दर भगवत कथा का आयोजन करने वाले प्रिय सक्खी माता पल्लवी इवाम अन्य समस्त पित्रू की स्मृति में गोविंजी मोलजी गगडा परिवार जिन में प्रमुख हैं साथी साथ लंडन भक्ति विदान्त मेनर से आये हुए श्री प्राणनात प्रभू अमरे केनिया से गुडाकेश प्रभू कह रहे थे बहुत सुंदर प्रचार करते हैं श्री उवापति प्रभू के साथ मैं नाम नहीं जानता हूँ गोविन्द प्रेम प्रभू आप सभी वक्तों का श्रीमद भागवत कता के सब्तम एवं अंतिम दिवस में पुनह एक बार हर्दिक स्वागत एवं आप सभू के चरणों में लाल गोविन्दास का प्रणाम मेरा वारा आने दो रादेश्या सपरम सभाग्य प्रेम राज्य श्री वरिंदावन और वरिंदावन के इस पावंदर पर भगवत प्रेम प्राप्त भगवत प्रेम प्रदान करने वाली यह सुन्दर भागवत कथा कई बार लोग कहते हैं कुछ नादान लोग पुछते हैं यह भागवत क्या है इसका उत्तर देते देते जीवन बिज जाएगा लेकिन संक्षित में यदी कहा जाए तो भागवत समस्त वेद पुराण और इतिहास का पका हुआ फल है शिमत भागवत समस्त वेद पुराण शास्त्रों का सार है यह वो गरंत है जिसको लिखने के बाद महा मुनी श्री वेदव्यास मुनी ने अपनी कलम को छोड़ दिया इसे अन्य अन्य को पुराण लिखे लेकिन व्यास जी का मन नहीं भरा वो अन्य पुराण उसके बाद और एक पुराण और एक पुराण और एक पुराण लिखते गए लिखते गए लेकिन जब भागवत लिख दिया व्यास मुनी संतुष्ट हो गए वेदव्यास जी के जीवन की अंतिम रचना यह अंतिम कमाई है पर वक्तो आदमी जब अंतिम शब्द बोलता है न लाष्ट में जो शब्द होता है न आप लोग किसी को लेटर लिखते होंगे आगे रिस्पेक्टेड, डियर, बहुत कुछ मसका पॉलिश करते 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 जो मुख्य बात है वो लाष्ट पेरेग्राफ में लिखते है सो विदव्यास मुनिने अनेको पुराण, अनेको ग्रंत लिखे परंतु सब का सार अंत में श्रिमद भागवत जी के रूप में लिखा सो श्रिमद भागवत क्या है? श्रिमद भागवत समस्त वेद पुराण उपनी शदो का सार है श्रिमद भागवत पंचम वेद है इतिहासम पुराणम पंचम वेदानाम इति वेदम पाचवा वेद है श्रिमद भागवत काल, भई और मुरुत्यू से मुक्त करने वाला गरंथ है श्रिमद भागवत प्रेम और रस का सागर है श्रिमद भागवत भक्ती ज्यान और वेराग्य का मूल है श्रिमद भागवत मुरुत्यू को मंगलमई बनाने वाला गरंथ है श्रिमद भागवत मन को शांती और समाज में क्रांती लाने वाला गरंत है श्रिमद भागवत जो स्वयम भगवान सी कृष्ण का वांगमई स्वरूप है साक्षात स्वयम भगवान सी कृष्ण का एक अवतार है श्रिमद भागवत पद्मपुराण के अनुसारतों कृष्ण ही उद्धव जी के सामने भागवत के रूप में कन्वर्ट हो गए कृष्ण ही भागवत के रूप में परिनित हो गए शुमद भागवत जी में हम देखते न सफेद पुरुष्ट और काले रंग के श्लोक अमारे ब्रज के रसिक संथ कहा करते हैं ये जो भागवत की पुस्तिका में काला रंग के जो श्लोक है वो कृष्ण है और सफेद पुरुष्ट जो है वो राधा है भागवत क्या है राधा कृष्ण का मिलीच स्वरूप है व्यासमने ने तो यहां तक कह दिया पादो यदीयो प्रतमतु द्वितीय तृतीय तुरियो कथितो यदूरू नाभीस तता पंचम एव सष्टो भुजा तरंगो युगलो ततानियो कंठस्तु रामं नवमो यदीयो मुखार विंद दशमं प्रफुलं एकादशो यस्य ललाट पट्टम शीरोतु द्वादश एव भाति ही भागवत के प्रथम दो सकंद श्याम सुन्दर भगवांसी कृष्ण के दो चरण है भागवत का तिसरा और चोठा सकंद भगवांसी कृष्ण के दो चरण है भागवत का पाँच्वा चठा सकंद भगवांसी कृष्ण के कटी प्रदेश के भाग सात्वा और आठवा प्रभु के दोनो हाथ है भागवत का नवास कंद कृष्ण का कंट है दशमस कंद कृष्ण का मूख है एकादश्वास कंद कृष्ण का ललाट है और बारहुवास कंद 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 है बिना सोये बिना सोय यदी हम भागवत सुने न तो मानो वैसा ही अनुभव होता है जैसे हम भगवान के गोद में बैठा हैं भगवान के साथ बैठा हैं सैसा पवित्र दिव्य भागवत हम सब श्रवण कर रहे हैं और घणा और अबरीवाण का कितना बड़ा सोभाग्य और इनके सोभाग्य से हमारा भी सोभागय के एक तो सबसे पवित्र उत्तं भागवत कचां और उपर से इस भागवद कथा का श्रवन किर्तन सबसे उत्तम स्थान पर श्रीदाम् व्रिंदवन में और सौने में grave सुगंध मिल जाये श्रीमद भागवद सबसे उत्तम और वर भी व्रिंदावन में और व्रिंदावन में भी कथा सुनते हुए आज एकादशी और एकादशी में भी कौनसी एकादशी सफला एकादशी मतलब जब कथा नक्की की रास्यश्वर प्रभू कि हमने ये नक्की एकादशी आने वाली है कोई नकी कूच नहीं तदेव लगनम सुधिनम तदेव भागवत में कौन सा मुरत कौन सा ग्रह कौन सा नक्षत्र भक्तों की जो अनुकुलता शुरू कर देते हैं लेकिन विजार करो योगान योग शुमत भागवत का सब्तम दिन और सफला एकादशी मानो भगवान हमें इशारा कर रहे हैं कि घगड़ा परिवार का ये जो भागवत कथा कायोजन है आज सफल हुआ सफला एकादशी के दिन आज सफल हुआ सफला एकादशी के हम वैश्णव समाज में बड़ी महिमा है यू तो सनातन धर्म में एकादशी का एक अध्वितिय स्थान है परंतु खास करके हम हरी भक्तों में वैश्णवों में तीन या चार निष्ठा जो है न बहुत महत्व पुर्ण मानी गई है भगवान राम भगवान सी क्रिष्ण भगवान विश्णु के वक्तों को सबसे पहली निष्ठा है नाम निष्ठा हरी नाम निष्ठा दूसरी निष्ठा है धाम निष्ठा भगवान के धाम में निष्ठा हो भगवान के नाम में निष्ठा हो और ये नाम और धाम देने वाले गुरू में निष्ठा और हम वैश्णव ग्रंतों में और एक निष्ठा है एका दशी निष्ठा हम हरी वक्तों के लिए खास करके वैश्णव के लिए और कोई वरत और उपवास नहीं होता हम लोगों के लिए सबसे बड़ा वरत, सबसे बड़ा उपवास है एकादशी एकादशी जो सभी वरतों की महरानी माने गई है एकादशी जो सभी वरतों का राजा है ग्रंतों में तो यहां तक कर दिया यदि आप एकादशी करते हो तो अन्य कोई वरत करने की ज़रूरत नहीं है एकादशी क्योंकि एकादशी जो है न हमारे ठाकर जी को बहुत प्रिय है इसलिए एका दशी के बहुत सारे नाम है एकादशी को अमारे अपनी हाव साधी गुजराती भाषह मा अग्यारश कहा है एकादशी कहो अग्यारश कहो हरीवातसर कहो शास्त्रों में एकादशी को हरीवातसर भी कहता है और एकादशी को माधव तीथी कहता है यह हमारे माधव की तीथी है यह कनईया की अपनी तीथी है क्रिश्न बहुत प्रसन्द होता है मैं आपको एक प्रशन पूछू आखे ना नकरु तमेज मने पूछओ मारे तमने नहीं पूछओ नू रोज राते परशवा वाली दियो चो मारो प्रश्न पूछी पूछी तो मैं यदि आपको प्रश्न पूछओ कृष्न की जननी कौन नहीं चलो दोनों चलेगा बोलो दोनों का नाम बोल दो देव की और मा यशोदा कृष्न की जननी देव की और यशोदा राम की जननी कौन कोशलिया माता अचा ज्ञान और वेराग्य की जननी कौन भकती की जननी कौन क्रिश्न की जननी देव की और यशोदा शिराम जी की जननी मा कोशलिया ज्ञान और वेराग्य की जननी भक्ती परन्तु भक्ती की जननी एक और मात्र एक एका दशी ती थी मादवती थी मादवती थी भक्ती जननी ठाकुर वक्ती जननी भक्त भागी रात मादवती थी भक्ती जननी जतने पाला न करी जतने पाला न करी मेहुल जो है न तयार होता है यह तो उपड़ित ली दो पना अजीद भाय बहु किर्टन करया वैटले हूं प्रोग्राम बंद राप अजीद भाय पहला क्यों तो आबधन नों बोलावेता है हमारे यजमान ही किर्टन करता है तो आबधन बोलावन शी जो होती माधवती थी भकती जननी जतने पालन करी ठाकर भकती नोत कहता है भकती की जननी भकती को जन्म देने वाली थी थी है माधवती थी आजकल कुछ लोग बहुत वरत रहते हैं कोई सोमवार रहता है कोई मंगलवार रहता है कोई बुधवार कोई गुरवार कोई शुक्रवार कोई शनिवार कोई रविवार एक भी वार किसी ने छोड़ा नहीं है पता नहीं प्रेम से वार रहते हैं कि भई के मारे रहते हैं कि यह वार हम दोती कुर्दे वालों को पुछते हैं कि हम खास के ने गुजरा दिलों को पूझे के महराज शनी वारे दाड़ी कराई शनी वारे नक पाई नक पाई पाप लागे के महनमान जिनों दिवस हैं यह ले हनमान तमारी दाड़ियों महात ना कवा बेठो हैं मतलब हनमान को और कोई काम धंदा ही नहीं है वहां बैटे-बैटे आपकी दाड़ी चेक करेगा आज इसने दाड़ी करवाई दो उसे एक सी पे अनमान को और कोई काम धंदा नहीं है शनी वारे नक नक पाई तो क्या वो लोग बस हमारे उपर यह देखने बैठते हों कि यह नाखुन शनी वार को काट रहा है वह अंदर निवात को दाड़ी शनी वारेत कराई रही वारे रजा होई और मार्केट में एंट्री पाड़वानी होई है तो यार शनी वारेत कराई कहने का आर्थी यह है कि कुछ कहलाने वाले लोगों ने समाज को बहुत डरा कर रखा है और डरा कर रखा है और यह अन्यवार चलो हम किसी की श्रद्धा पर कोई टिपणी ना करें वह आप अपनी अपनी श्रद्धा लेकिन यह बात तो निश्चित है कि यह अन्यवार तैवार रहने से आपको संसार की छोटी मोटी वस्तु मिल सकती है लेकिन यदी एकादशी प्रत का पालन करो तो भगवान की शुद्ध भक्ती प्राप्त हो जाती है क्योंकि माधवती थी एकादशी थी भक्ती की जननी है भक्ती को जन्म देने वाली की श्री एकादशी थी पद्म पुराण में कता है किस प्रकार से एकादशी प्रकट हुई और भगवान ने वर्दान दिया शंखारसूर नाम का असूर था उनका पुत्र हुआ मूर शिवजी की उगर तपस्या करके शक्ती मान बना और मूर शूर देवताओं के साथ युद्ध करने लगा देवताओं को हराने लगा सारे देवता भगवान विष्णु की शरण में गए प्रभू हमारी रक्षा कीजिए भगवान ने कहा कि आप उस मूर असुर के साथ युद्ध करो मैं रण भूमी में आता हूँ और फिर वो केस में संबाल लोगा देवताओं ने शंखासुर के पुत्र मूर के साथ युद्ध किया और युद्ध करते हुए भगवान विश्णु आये मूर और भगवान विश्णु का युद्ध हुआ और युद्ध करते करते भगवान विश्णु रण भूमी को छोड़कर भाग गये हमारे भगवान को ये भागने की बड़ी प्रैक्टिस है जरासंग वाले केस में भी भागे थे यहां मूर असुर के साथ युद्ध करते हुए भागे भगवान विश्णु आगे आगे मूर असुर पीछे पीछे भगवान आगे बहुत दोड़े बहुत दोड़े उस असुर को बहुत दोड़ाया बहुत दोड़ाया और दोड़ते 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 भगवान किसी एक गुफा में चले गए और उस गुफा में जाकर आराम से सो गए दो-पांच मिनिट के बाद वो मूर असूर आया देखा कि मुझे इतना दोड़ाया और ये चेन की सांस सो रहा है मुलब ऐसे ही तो क्रोध था लेकिन प्रभू को अपने शत्रू को सोय हुआ आराम से सोय हुआ देकर इनका द्वेश इनका क्रोध और बड़ा वेसे तो जीवन में शत्रू दुश्मन रखने नहीं चाहिए लेकिन आपकी प्रगति को देकर लोग बन जाते हैं और फिर वे आपकी निंदा इर्शा करें न जीवन में एक ही काम करो खूश रहो हस्ते रहो प्रसन रहो हमारी खूशी से आधे वेसे ही मर जाएंगे अब जानते हो इस ब्रज में वो कंस कृष्ण को मारने के लिए असूरों को भेजता था बढ़े-बढ़े घटे-गटे असूर आते थे कृशन को मारने के लिए असूरों को देकर कृशन स्माइल करते थे अधे असूरों ऐसे ही मर जाते थे फैंगे जीवन में प्रसन na रहे सुखशानति से रहे जलने वाले जलते रहे यह मूर असुर बड़ा क्रोधीत हुआ और मन में एक कायरता का विचार आया कि विश्णु सोया हुआ है बहुत अच्छा होगा इजी होगा सोये हुवे विश्णु को मार दो अपने हाथ में तलवार खीची और जैसे ही भगवान विश्णु को मारने गया उसी समय भगवान विश्णु के शरीर से एक शक्ती प्रकड़ हुई 16 साल की यूति कनिया प्रकड़ हुई और कुछी मिंटों में उस यूति ने मूर की सारी सेना का विद्वन्स कर दिया और जैसे ही वह कनिया मूर को मारने गई भगवान की निद्रा उड़ी भगवान जगे और वह मूर असूर भगवान विश्णु की शरण में गिर गया जीवन दान दीजिए मेरी रक्षा कीजिए भगवान ने कहा काम तो तुने ऐसा किया है कि तुझे छोड़ा नहीं जा सकता लेकिन तुझे शरणागत हो चुका है इसलिए मैं तुझे जीवन दान दे रहा हूं लेकिन तु इस दुनिया को छोड़ कर चला जाए द्यान से सुनिएगा अब बहले प्रभु दुनिया को छोड़ कर कहा जाओं कहीं तो मुझे स्थान दो तब बगवान ने कहा कि मूर मैं तुझे एका दशी के दिन बगवान ने पूछा होगा आज कौन सी ती थी है बहले आज एका दशी थी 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 है तो मूर मैं तुझे हर एका दशी के दिन अन्न में वास देता हूँ और उस दिन से वह आसूरी शक्ती को लेकर वह मूर असूर प्रत्येक एका दशी के दिन अन्न में वास करता है इसलिए पद्म पुराण में ये सब लिखा गया है कि एका दशी के दिन हमें अन्न नहीं खाना चाहिए क्योंकि एका दशी के दिन अन्न में तमूगुणी तत्व आसूरी प्रकृती होती है दुसरी और अब वो तो चला गया अन्न में एका दशी के अन्न में भगवान ने उस कनिया को पुछा तुम कौन है उस कनिया ने कहा मैं एक दासी हूँ मैं क्या हूँ तो भगवान ने कहा आज से तुम्हारा राशी और कहा के देवी तुमने मेरा बहुत सुन्दर काम किया है इसलिए मैं तुम्हें वर्दान देता हूँ इस दुनिया में सबसे अधिक कठिन क्या है कि इस दुनिया में सबसे कठिन कारिय जो है न वह भगवान कृष्ण की भक्ती है कि आपको कर रहा है वह भक्ती का नाटक है आप तो प्योर दीओटी प्योर में मेरे जैशो की बात कर रहा हूं हम जो भक्ति कर रहे हो क्या है वो तो पापा पगली कर रहे हैं अभी तो शुरू वाद भी ठीक से नहीं होई है यहां प्यौर डिवोशन की बात हो रही है शुद्ध भक्ति केवला भक्ति एकांतिक भक्ति की बात है जो बहुत कठीन है बहुत कठीन है लेकिन है एकादशी आपने मुझे बहुत सयोग किया मैं आप पर बहुत प्रसंद हूँ इसलिए मैं आपको वर्दान देता हूँ कि जो व्यक्ति तुम्हारी इस तीथी एकादशी तीथी एकादशी व्रत का पालन करेगा उसे बिना मेहनत किये मेरी शुद्ध भक्ति प्राप्त हो जाएगी शुद्ध भक्ति लव्य हो जाएगी कई बार कुछ लोग पूछते न एकादश है क्यों इसलिए है हमोर ऑपग को भक्ति करना बड़ा कठीन होता है मुश्किल होता है कि को लोग कहते हैं हम हुए कोई बात निएकादशी व्रत करो भक्ति इजी हो जाएगी कैई कि एकादशी थी भक्ति की जननी पर सारी कता एकादशी को को लेकर है सुर्य वंश मेंग राजा में स्वर्ग में जाती थी इक बार की अपसरा उर्वशी अपनी सख्रेण करते करते उस उघंद को लेते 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 राजा रुकमांगद के राज्य में आई और बगीचे में आई सुन्दर सा फूल देखा फूल को तोड़कर स्वर्ग में चली गए दूसरे दिन आई फूल तोड़कर स्वर्ग में तिसरे दिन फूल तोड़कर तो रोज का हो गया माली ने राजा को कंप्लेंट की वह कोई फूल तोड रहा है राजा ने कहा कोई बार देविच्छा एक बार क्या हुआ है यह लोग रात के समय में आते थे जब मानव समाथ स्वया हुआ होता है कि एक बार उर्वशी अपनी सक्यों के साथ उस रुकमांगत के राज्य में फूल तोड रही थी और तोड़कर जब वापस जा रहे थे तो उर्वशी की साड़ी बेंगन के पौधे के काटे में फस गई बेंगन समझ में आते है ना परम दिव से खादू तो यह बढ़ थू बढ़ रोटला खाया था ना वह बेंगन कि सकंद पुराण में लिका है कि बेंगन जो है ना वह राजसिक रजोगुणी प्रभाव जादा होता है इसलिए जिसको सत्व गुण में आगे बढ़ना है न उसे बेंगन थोड़े कम खाने चाहिए साव न खावाए उतों कवद नहीं कंके आपड़े खाईए जा आठंडी मां बढ़तू रोटलावगर थोड़ी चाले लेकिन कम थोड़ा कम होतो अच्छा है सकंद पुराण मे तो यहां तक लिखा है कि जिसको मुक्ति प्राप्त करनी है उसे शराब नहीं पीनी चाहिए जुआ नहीं खेलना चाहिए मांस नहीं खाना चाहिए और बेंगन नहीं खाना चाहिए तो तो बेंगन के पोधे के काटे में स्वर्ग की अबसरा उर्वशी की शाड़ी भस गय यह कथा कहां पर है पद्म पुराण में अब जैसे ही साड़ी फसी तो सारा पुन्यक्षिन हो गया बेंगन के पोधे के काटा वो काटा स्वर्ग की अफसरा का देवी का सारा पुन्यक्षिन कर दिया वो बेंगन जम खाएंगे तब क्या होगा सारी अफसराय चली गई और उर्वशी यहां धर्ती पर फस गई बड़ी चिंता करने लगी अब सुबह होगी यह मनुष्य लोग आएंगे और नजाने मनुष्य मेरे साथ क्या क्या करेंगे यह मनुष्यों का डर्व देवताओं को लगता है देवता बहुत बहुत दर्वता पहले एक जमाना हुआ करता था गाओं में कि माता है कहती थी वो पीपल के पेड़ के नीचे मत जाना वहां भूत होता है भूत जमाना बदला आजकल भूत लोग अपने बच्चों को कहते वहां मत जाना वहां आदमी होता है आदमी आजकल के भूत भी आदमियों से डर रह है इसलिए से भूत चले गए को इस देवी को मनुष्य का डर लगा सुबह होगी नजाने मनुष्य क्या करेंगे और सुबह सुबह राजा रुकमांगद उसी बगीचे में जोगिंग करने के लिए एक्सेसाइज के लिए आये होंगे उस दिनों उनका ही आना हुआ दूर से राजा रुकमांगद आ रहे हैं उर्वश्य के मन में चिंता बढ़ रही है लेकिन वक्तो महान आदमी तो महान होता है रुकमांगद जैसे ही बगीचे में पहुँचे और इस देवी को देखा तो सबसे पहला संबोधन निकला के हे मां कि इतना सुनते ही है वर्वश्य को शांती होई कि बृत्वी में ऐसे अच्छे लोग भी रहते हैं पहले के राजा महराजाओ को अपने मन पर कंट्रोल हुआ करता था आप जानते हैं जब महराज दूशंत वन में मिर्गिया करने गए और उनको प्यास लगी तो कणवरुशी के आश्रम में पहुंचे कोई जल पिला दो कणवरुशी घर पर नहीं थे एक कनिया थी घर पर और वह आई और दूशंत को जल पिलाया तो राजा दूशंत ने कहा उस देवी को उस कनिया को देखा बहुत सुन्दर कनिया थी तो प्रसन्न हो गए बोले देवी तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो मेरे से शादी करोगी अब राजा थे राजा को तो क्या है तुम हो कौन बोले मैं महर्शी कनव की कनिया हूं कनवरुशी की बेटी हूं अब देखो राजाओ का confidence बोले मैं शत्रिय राजा दूशंत और तुम ब्रामन की कनिया मुझे मेरे खून पर विश्वास है मुझे मेरे मन पर विश्वास है कि मेरा मन किसी पराइस्त्री पर अन्यस्त्री पर जा नहीं सकता और मैं शत्रिय राजा हूं मेरा मन किसी ब्रामन कनिया पर जा ही नहीं सकता सच सच बताओ तुम कौन हो तुम कनव की बेटी हो यहीं नहीं सकती तब उस कनिया ने कहा रहे, नहीं, मैं तो बाबा के साथ जब से समझदार हूं तब से यह रेती हूं बोले नहीं तुम बताओ कौन तब तक कनवर उशिय आये और उस कनिया ने कहा कि पिताजी सच कहो क्या मैं आपकी बेटी नहीं, तब भेद खुला कनवरुष ने कहा के बेटा तु मेरी बेटी नहीं है शत्रिय ऐसे विश्वा मित्र की कनिया है महराज गाधी के पुत्र विश्वा मित्र की तु बेटी है लोग लज्जा के कारण में ने तुझे रखा सो पहले के लोगों को confidence मन पर विश्वा सोता था राम जी ने लखन को कहा ना रगुवन्षिन कर सहज सवाव मन कुपत पग धरहिन काहू रगुवन्षिो का सवाव होता है कि मन कुपत पर कभी नहीं होता है लेकिन हाएरे कल्यूक का दुरभाग्य है कली काल बिहाल किये मनुजा कलिकाल बिहाल किये मनुजा नहीं मानत को अनुजात अनुजा नहीं मानत को अनुजात अनुजा कल्यूग ने जिवों का कितना पतन कर दिया कि एक और पहले के राजा किसी अन्य जाती अन्य ज्याती के उपर अन्य स्त्री के उपर बुरी द्रश्टी नहीं दालते थे और आज कलियोग में आदमी किसी के उपर भी बुरी द्रश्टी दाल डेता है अरे अपनी बेटी की उम्र वाली हो फिर भी बुरी द्रश्टी डाल डेता है अनुजात अनुजाः ये काग बुशंडी जी बहुत उची बात कर गये है तो ये कलियो गए धन्य है वो राजा रुकमांगत है राजा रुकमांगत ने संबोधन दिया कि मां आप कौन हो मैंने पहले तो कभी देखा नहीं सारी बात बताई कि मैं स्वर्ग से रोज आती थी और ये बेंगन के काटे में मेरी साड़ी भसी तो राजा ने कहा मैं कुछ कर सकता हूँ बोले आप अपना पुन्य मुझे दे दो ताकि मैं स्वर्ग में जा सकूँ राजा ने कहा मेरे पास पुन्य होता तो मैं यहां क्या करता मैं ही स्वर्ग में नहीं चला जाता तो उर्वश ने कहा तो राजा न पुनिय तो चाहिए बिना पुनिय के स्वर्ग में नहीं जा सकती और सबसे ज़्यादा पुनिय एकादशी वरत का होता है आपके राज्य में कोई एकादशी रहता है? कली एकादशी थी, कोई रहता है एकादशी? रुकमांगत कहते हैं, ये एकादशी किस चिडिया का नाम है ये तो जीवन में पहली बार सुना था, एकादशी क्या होती है कोई एकादशी कल ही एकादशी थी महाराजी, कोई नहीं रहा एकादशी यहां कुछ होता ही नहीं है, हमने कभी सुना ही नहीं है अच्छा अब देखो ध्यान से उर्वशी ने कहा अंजाने में कल कोई उपवास रहा हो एसा चलो एकाज़शी तो पालत नहीं करते लेकिन किसी की तबियत खराब है या जैसे तैसे कल अन न खाया हो उपवास किया हो ऐसा कोई आदमी मिल जाए न तब भी फल मिलेगा तब भ के दिन किसी ने अन न खाया हो भोजन न किया ऐसा वरणन है कि राजा रुकमांगत का मंत्री विचरण करते करते एक जगह पर पहुचा एक स्त्री रो रही थी क्रंदन कर रही थी मंत्री ने का बेहन वहां वो रो रही है यहां तू रो रही है तेरे रोने का कारण क्या है बोले कल से मुझे कुछ खाने को नहीं मिला मंत्री नाचने लगा वो कहती है कि यार मैं दुखियू तू नाच रहा है बोले मैं तुझे ही खोज रहा था क्यों तुने कुछ कल नहीं खाया पत्म पुराण में बहुत डिटेल में यह सब यहाज यह लिखता है क्यों तुने कल कुछ नहीं खाया बोल मैं जहां जिस दुकान में नौकरी करती थी न तो गलती से मेरे हाथ से वो बोतल गिर गई फूट गई तो दुकानदार क्रोधित हो गया और मुझे दंड दिया कि एक दिन का भोजन नहीं मिलेगा उस दिने का दशी थी लेकिन वहाँ पर चानक्य पंडित ने अपनी कलम चलाई इस दुनिया में सबसे ज़्यादा कष्ट क्या है चानक्य पंडित कहता है सबसे ज़्यादा कष्ट है यात्रा में विचरण करना प्रवास करना यात्रा करना ये कष्ट है मतलब यात्रा इस इक्वल टू कष्ट बरबर अब व्रिंदावन यात्रा में आये हो आप और यहां करको अरे रे यहां तो बहुत ठंड है ये खाना वो रहना तो भाई इसी के लिए तो आये है यात्रा का अर्थी तो होता है कष्ट भोगतना अपनी स्वेच्छा से कष्ट भोगतना इसलिए तो आये है इतनी अच्छी नींद आतियों अरे लाल गोईंदास जगा देता है कष्ट हो रहा है इसलिए तो आये है अब अब यह दोंग्रे जी महराज केता यात्रा इटले शूं यात्रा इटले तपस्या वधारवानी मात्रा उन तमेश्चु समझिये यात्रा इटले खमन पूरी ने पात्रा यात्रा में तवस्या होती है जहां तवस्या नहीं वो यात्रा काहेगी सो कष्टादी कष्टम सततम प्रवासी कष्ट है प्रवास करना कई बार कुछ लोग मेरे पर कमेंट करते हैं लाल गोविन प्रभू को कितना अच्छा है आज इंडिया में कल अमेरिका में फिर केनेडा में फिर उस्टेलिया में युक्य में एक वकत आओ तो खराता में यह यहां किटली मजा आवे आपने कोई ना घरे रही है तो एन उत्थ एन रेवानु नहीं है इपती पतनी जगड़ों करें आपने खुड़ाम जन बेशी जवानु आपने तो इसमें लिखा है चाना किया पंडित कहता है उससे भी ज्यादा कर्ष्ट है दूसरे के घर में रहना बिजाना घरे रहन तेरा वखानत करवाना तमारे इने शोकरम काई लेवन नहीं नाक माशेडा लबडता होई चड़ी पेरी नहीं पेरी तमारे टपुडों केटलों सार्वासे हैं कानके तमेरे ने घरे जी रेवानु नहीं कष्टा दी कष्टम सततम प्रवासी ततो दी परगेहवासी तसरों के घर में रहना यह कष्ट है और ततो दी कष्टम धनहीन सेवा ततो दी कष्टम कृपनस्य सेवा किसी कंजूस के वहां नौकरी करना यह सबसे बड़ा कष्ट है इससे बड़ा कष्ट हो ही नहीं सकता तो मैं करता हो तो छोड़ी दे जो कंजूस की नौकरी कंजूस की सेवा कभी नहीं यह विचारी वहां फसी होई थी और एक दिन भोजन नहीं दिया मंत्री ने कहा चल मेरे साथ भोजन क्या तुझे आधा रजवड़ा दे दूंगा मैं तो चल मेरे साथ तो मंत्री उसे लेकर राजा रुकमांगद के पास आय जहां यह उर्वशी बेटी थी बोले इसने कल कुछ नहीं खाया है इसलिए कारण एकादशी का नहीं था कारण तो उसके आद जो उसका मालिक था उसने कुछ दियानी तब उरवशी ने कहा कि हाथ में जलो और संकल्प करो कि एकादशी की दिन अन जाने में तुमने अन नह खाया भुजन नहीं किया तो इसका जो फॉल है पुन्य है मैं उर्वशी को देती हूँ जैसी आथ में जल लेकर वो स्त्री ने इसा बोला पूरे प्रजा के देखते देखते उर्वशी आकाश के मार्ग में स्वर्ग में चली गई एक एकाशी के पुन्य के प्रवाव से वो अफसरा उर्वशी स्वर्ग में गई और अब तो प्रजा को कुछ बोलना ही नहीं था तो देखी लिया था किसी और ने एकाशी की उसका फल दिया तो यहां होंगी रुकमांगत के राज्य में सव एकाशी रहने लगए तो खुल मिलाकर हमारे वेदों में शास्त्र में इसी बहुत सारी कताए है एकादशी वरत का पालन करें सभी वरतों का राजा एकादशी है एकादशी जो स्वयम भगवान को कृष्ण को, राम को, विष्ण को प्रसन करती है और एकादशी हमारे अध्यात्मिक उन्नती के लिए तो है ही नो डाउट हम अरी वक्त तो अध्यात्मिक उन्नती के लिए एक आदशी करते हैं लेकिन थोड़ा सा आयूर वेद की अनुसार भी देखे न साइंटिफिकली भी देखे न तो पंद्रह दिन में एक बार भूखे रहने से हम निरोग होते हैं हमारी आयूश्य बढ़ती है शरीर स्वस्थ रहता है शरीर की शुद्धी होती है हम लोग है न एक हफ्ते में संडे या सेटरड़ संडे दो दिन की छुटी रखते हैं लेकिन हमारे पेट को कभी छुटी ही नहीं विचरा फिर जवाब दे देगा उसे अच्छा है एटलिश पंदरह दिन में एक बार छुटी दे तो दोनों काम हो जाएंगे शरीर भी स्वस्थ रहेगा और भक्ती भी प्राप्त हो जाएगी और पहले के जमाने में तो यह सब कठीन था एकादशी रहना माने बहुत कठीन था आज कल एकादशी रहना यह कठीन कहाँ यह तो फेस्टिवल हो गया है आप ही देखो ना कल ने हम पिछले छे दिन से क्या खा रहे थे आज क्या खाया गाजर का अलुवा पनीर की सबजी पनीर का सलाड क्या खीचडी आज कल तो बुद्धिमान लोगों का प्रमाण एकादशी पीजा एकादशी पास्ता एकादशी डोसा सब एकादशी का हो गया है कठिन नहीं है एकादशी और एकादशी की महिमा भागवत जी में तो है ही भागवत में तो पुरा इतियास एकादशी का महराज अंबरीश एक वर्ष तक एकादशी किये थे इसी ब्रज वरिंदावन में मतुरा में पद्म पुराण में तो अनेकों कता एकादशी की गरुड पुराण महाभारत सकंद पुराण अनेकों पुराणों में एकादशी की महाई यहां तक कह दिया कि एकादशी के दिन यदि कोई अन्न खाता है तो ब्रात्रुरहा अपने भाई को मारने का जो पाप है अपनी माता को मारने का जो पाप है गुरु को मारने का जो पाप है वो पाप एकादशी के दिन अन्न खाने से लगता है महाभारत जिसे गंतों में तो यहां तक कह दिया कि एकादशी के दिन अन्न खाना ये गाई के मांस खाने के बराबर है गो मांस के बराबर लेकिन महाभारत में ये भी चूट है कि यदि शरीर विपत्ती में हो तो as a medicine और शदी दवाई आप ले सकते हैं अन्यता एकादशी के दिन यह वरत करना चाहिए है स्वाज हम सबका परमसोगाग्या है कि सफला एकादशी शुमद भागवत का अंतीम दिन है हमारे इस कार्य करम को निर्विग्न संपन करने है तू आज सफला एकादशी आई हमें आशिरवाद देने के लिए हैं आईए दश अउतार की कता हम सब श्रवण कर रहे हैं दश अउतार हम निविदन कर रहे हैं मुझे हमारे जो धर्मसंदेश चैनल से आस्था चैनल से हमारे अरी भक्तों ने बहुत कहा कि 22 जन्वरी को इतिहास बनने जा रहा है तो आप 2-5 मिनिट कुछ अपना भाव यक्त कीजिए मेरे अंदर तो भाव 22 घंटे का है लेकिन हम समय के मर्यादा में हैं लेकिन हाँ आज व्यास्पी छोड़ने से पहले अयोध्या में 22 जन्वरी को शीराम जी का भव्य मंदिर निर्मान हो ही चुका है भगवान राम जी की स्थापना होने जा रही है तो सरोब्रधम सरोब्रधम इस भव्य राम मंदिर निर्मान कारिय में हम हमारी प्रसनत अव्यक्त करते हैं गदई गदगद हो रहा है परम प्रसन हो रहा है कि कई वर्षों के बाद भी सही मंदिर बनने जा रहा है मंदिर शुरू होने जा रहा है यदि पॉजिटिवली लिया जाए ना सकारात्मक ही सोचना है तो क्या प्रॉबलम है पॉजिटिव यदि लिया जाए तो हमारे वहाँ कहते हैं दीरज के फल बहुत मिठे होते हैं मंदिर बहुत पहले बना होता न तो छोटा बड़ा छोटा मोटा होता लेकिन आज मंदिर बन रहा है तो भव्य मंदिर का निर्मान हो रहा है हम सनातन धर्मियों का दुर्भाग्य कहें हम भक्तों का दुर्भाग्य कहें कि मंदिर को बनने में देरी लगी राम जी की स्थापनार बिचारे टेंट में थे जब भी जाते थे तो आँखों से आँसों निकलते थे लेकिन अब भव यह महल में राम जी जब विराजने जा रहे हैं यह महल यह मंदिर बनने में देरी लगी परन्तु सच कहें रदई में आनंद इस बात का है कि जिस सिद्दान्तों पर राम जी ने अपना जीवन बिताया जिन मर्यादा धर्म को सिखाने के लिए राम जी इस धर्ती पर प्रकट हुए उसी मर्यादा का पालन करते हुए ये भव्य मंदिर बनने जा रहा है कोई इंसा नहीं, कोई आतंक नहीं कोई गड़वड नहीं, कोई अधर्म नहीं जिस मर्यादा के सिद्दान्त पर राम जी का जीवन था उसी मर्यादा में रहकर सनातन धर्मियों ने हरी भक्तों ने मिलकर ये भगिरत कारिय किया रदई में आनन भी इस बात का है जब राम से तू बन रहा था न तो छोटी से छोटी गिलहरी से लेकर विभू से विभू हनुमान तक उस राम से तू बनाने में लगे थे और सब के सहयोग से वसे तू बना ठीक उसी प्रेकार यह अयोध्या में शिराम जी के इस मंदिर में छोटे से छोटे भक्त से लेकर बड़े से बड़े लोगों ने इसमें जो भी तन, मन, धन से अपना सहयोग किया है उन सभी भक्तों के चरणों में हम शत शत वंदन करें बारम बार प्रणाम करते हैं और देखो हम लोग श्रीफल नारियल तोड़ते हैं तो एक फटके से नहीं तूटता श्रीफल जब तोड़ते हैं तो एक फटके से नहीं तूटता पहला फटका, दूसरा फटका, तीसरा फटका पाँचवे फटके में तूटता है इसका अर्थ ये नहीं कि पाँचवे फटके ने श्रिफल तोड़ा आगे के जो चार फटके हैं वो पाँचवे को सपोर्ट करते हैं ठीक उसी प्रकार आज वर्तमान में जिसके माध्यम से मंदिर बन रहा है लेकिन इस मंदिर को बनाने के लिए पुर्व में जिन जिन लोगों ने महनत की है पुर्व में जिन जिन लोगों ने फटके मारे हैं उन सब का हम समरण करे और उन सब को धन्यवाद दे उन सब को हम प्रणाम करे जै सिया राम जै सिया राम जेखो श्री राम नहीं बोलना है सिया राम क्योंकि यह राम जी का जो मंदिर बन रहा है हमारी सीता से ज़्यादा प्रसंद कौन होगा जेखो अंत में इतना ही कि इस अवसर में हम सब को अयोध्या में अपनी आखों से इस इतिहास को रच्टे हुए देखना चाहिए लेकिन व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए प्रैक्टिकल हमें हम सब को प्रैक्टिकल बनना है व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है कि हम सब 22 जनवरी को वहाँ पर पहुंचे हैं इसलिए हम सब लोग 22 जन्वरी को अपने अपने घर में इस उत्सव को मनाए है भक्तो त्रेता युक के राम को तो केवल 14 साल का वनवास था कल्युक के राम को 70 साल का वनवास रहा जब 14 साल के बाद राम जी आए तो सारी अयोध्याने अपने घर पर दीपक जलाए और इसलिए दİपा वली का उत्सव बना तो आज हमारे भारत वर्ष में हमारे देश में अयोध्या में जब राम जी वापस आ रहे हैं राम जी के लिए भव्य भवन निर्मान हो चुका है तो हम सब 22 जन्वरी को अपने अपने घर पर दिपक जलाए और इस दिपावली का उत्सव मनाए और वाकी जैसे सुमीत्रा माता ने कहा और गोश्वामी तुलसी दास जी ने लिखा कि मेरे लिए तो अयोध्या कहा है मा सुमीत्रा ने कहा कि अयोध्या वहाँ है जहां राम है क्योंकि दीन वहीं पर होता है जहां सूर्य होता है वैसे अयोध्या वहीं है जहां राम है तो राम कहां पर है राम वहाँ है जहां राम जी की कता है सो हम भी संकल्प किये हैं कि 22 जनवरी को हम साथ दिन महानगरी मुंबई में शीराम कथा के गुण गाएंगे और इस उत्सव को मनाएंगे हो सके तो आप भी पहुँचिये ने तो इस आधुनिक उपकरणों के माध्यम से हम सब लोग साथ में बैठ कर इस उत्सव को मनाएंगे अंत में एक शब्द इतना ही कहना चाहता हूँ कि इतने वर्ष के संगर्ष के बाद जब ये मंदिर बन चुका है और राम जी अप्रतिष्ठित होने वाले हैं तो रदई में कितना आनन्द हो रहा है जनमरंक जिमे पारस पावा जनमरंक जिमे पारस पावा अंद ही लोचन लाभ सुहा अंद ही लोचन लाभ चोदह वर्ष वनवास में विचरण करने की बाद जब राम जी अयुद्या में वापस लोटें और राम जी का दर्शन करके अवद की प्रजा को जो आनन्द हो आज वही आनन्द है राम जी के इस अयुद्या मंदिर में स्थापित होने पर होने जा रहा है क्या आनन्द ताव जनमरंक जिमे पारस पावा जनम से कोई रंक है जनम से कोई दरीद्र है दरीद्रता का कितना कष्ट होता है दरीद्रता का कितना दुख होता है वो तो दरीद्र ही जानता है तो स्वामी जी ने लिखा है गरीबी बहुत बड़ा दूख होती है वो तो गायल की गती गायल जाना है हम लोग तो केवल चर्चा कर सकते हैं कि गरीबी क्या ये क्या जिसने गरीबी भोगती है वो जानता है जन्म से जो दरीत्र है अच्छा भोजन नहीं मिला अच्छे वस्तर नहीं मिले अच्छा घर नहीं मिला अच्छी फैसिलिटी नहीं मिली ऐसे जन्म से कोई रंक दरीद्र व्यक्ति को अचानक पारशमणी मिल जाए अचानक स्परशमणी मिल जाए और वो जितना सुखी होता है और जन्म से कोई अंधा है जिसने कभी दुनिया को देखा नहीं दुनिया के बारे में सुनता तो है लेकिन विचारा देख नहीं पाता और जन्म से अंदेव यक्ति को अचानक आखे मिल जाए और दुनिया देखने का जो सूख होता है और किसी गरीब को अचानक पारस्मनी मिल जाए और वो अमिरीका जो सूख होता है वही सूख राम जी का 22 जन्वरी को अयुद्ध्या के इस मंदिर में देखने से प्राप्त हूँ रगुपति रागवर राजा राग पतित पावन सितारा रगुपति रागवर राजा राग पतित पावन सितारा राजाराउ राजाराम, पती तपावन सिताराथ राजाराम, पती तपावन सिताराथ राजारां राजारां पतित पावनस सितारां राजारां राजारां पतित पावनस सितारां बोलो रगुपति रागवन, रागुपति रागवन, सीताराम तुमारी जय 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 सित्ता राम तुमारी जय जय हो अवधेश तुमारी जय जय हो अवधेश तुमारी जय जय हो राजाराम तुमारी जय जय हो राजाराम तुमारी जय जय हो अवधेश तुमारी जय जय हो लोका बिरामं रणरंग धीरं जीवनेत्रं रगुवन कारून्य रूपं करुणा करंतं शिराम चंद्रं शरणं राजाराम तुमारी जय जय हो अवधेश तुमारी जय जय हो शिराम चंद्र भगवाजन की जय हो प्रभु काई क्यों मने आये थी ठोहां उताता है कहीं बोलो कहीं रदई का भाव जो था मैंने आपके बीच में प्रस्तुत किया आये तो मेदान में उतरते हैं मानरे छोडीने आओ मेदान मा आओ मेदान मा दस अउतार की कथा हम सब श्रवन कर रहे हैं और ये दसो अउतार एक श्लोक में जहिदेव गोश्वामी ने बिठा दिये गुजरतिम गोठवी दिधा वैसे जहिदेव गोश्वामी ने दस अउतार के लिए दशा अउतार स्तोत्र दस श्लोक में लेकिन दसो अउतार को एक श्लोक में स्क्रीन में आप देख सकते हैं आईए इस श्लोक को भी थोड़ा समझ ले वेदा नू धरते जगंति वहते भूगो लमूद वीब्रते देत्यम दारयते बलिंचलयते शत्रशयम कुर्वते पौलस्तम्जयते भलंकलयते कारुण्यमातन्वते मले चान मूर्चयते दशाद शेक्रिते क्रेश्णायतो भ्यम्नमातन्वते आप लोग स्क्रीन पर ही देखिएगा श्लोक को समझ लेजिए अपने जीवन में याद करके रखिएगा एकी श्लोक में भगवान के दशो अउतारों को प्रणाम किया गया वेदान उद्धरते एक प्रथम अउतार वेदान उद्धरते वेदो का उद्धार करने के लिए हुआ कौन्सा मच्य अउतार दुसरा जगंती वहते भुगोल विद्वरते जगत को उठाते हुए प्रुत्वी को धारन करके प्रुत्वी का उद्धार किये कौन्सा अउतार वराह अउतार दुसरी लाइन में देत्यम दार्यते देत्यम देत्यों का वद कर दिया हिरन्याश का वद कर दिया तिसरा अउतार कौन? नर्शिंग अवतार हिरण्य कश्पु का वध कर दिया देत्यम दार यते फिर आगे बलिम छल यते बलिम छल यते बली महराज को छल लिया वामन अवतार क्षत्र शयम कुरुवते शत्र, शत्रियो को खशई कर दिया एक्सपर्ट हो गए थोड़ी दिर बोलोगे कुछ माता है कहते हैं बुलाना मत हम किसी का चांसी नहीं आने देंगे जब बोलना शुरू करेंगे शत्रम शयम कुरुवते शत्रियो का खशई कर दिया परशुराम अवतार फिर तीसरी लाइन में है पॉलत्स्यम जैयते पॉलत्स्यम पुलत्स्य रुशी के वंश में जन्म लेने वाले रावन के उपर जैय प्राप्त किया किसने? राम जैय शी राम हलम कल यते हल को जिसने धारण किया कौन? बलराव कारूनियम आतनवते करुणा बर्साई करुणा बर्साई और शांती परमधर्म की स्थापनी कौनसा अवतार? बुद्ध अवतार जो आज हम सुनेंगे और फिर दस्वा है मलेच्छान मुर्चयते मलेच्छो को मारने वाले दस्वा अवतार कलकी अवतार पता नहीं है कलकी और बनने चला कलकी कल्यूग में कल्यूग में कहीं सारे लोग केते हैं मैं कलकी अवतार हूँ कलकी पता है? तुझे क्या होने वाले? पता नहीं कलकी और बनने चला कलकी अवतार सु मले चान मूर्षते कल की कहते हैं दशा दशी कृते ये दशो अवतार जिसने धारण किये कृष्णाय तुभ्यम नमहा ऐसे वगवान से कृष्ण को हम बारं बार प्राम करते हैं सो अब तक हमने आठ अवतारों के विशे में सुना आईए कल्यूग में होने वाले दो अवतार जो दश अवतार में कहे गए नौवा अवतार है बुद्ध अवतार बुद्ध अवतार को फ़रा सा समझना होगा आईए जैदेव गोश्वामी की कलम से ही समझे स्क्रिन पर आप लोग देखिए छी जैदेव गोश्वामी कहता है निंदसियाग्यविदे रहाः शृति जातं सदयारदया दर्शित पशुगाः केशव द्रीता बूद शरीरा जय जगदे शहरें जय जगदे शहरें जय केशव द्रीता बूद शरीरा जय जगदे शहरें जय जगदे शहरें जय जगदे शहरें भगवान बुद्ध प्रकट हुए क्यों? श्लोक को थुड़ा सा देखना पड़ेगा आपको नहीं तो बुद्ध को समझ नहीं पाएंगे वैसे हम लोग बुद्धु हैं आप लोग नहीं हैं मैं मेरी बात कर रहा हूं और हम बुद्धु बुद्ध को समझने बैठा हैं बुद्ध तो बुद्ध हैं लेकिन थोड़ा सा शास्त्रों का साहरा लिया जाए भगवान बुद्ध क्यों आए पहले शब्द में ही लिखा आप पढ़िये क्या लिखा है निंद सी यग्य विधी यग्य विधी की निंदा करने के लिए भगवान प्रकड हुए है अब बताईए जीस स्वयम भगवान ने यग्य का विधान वेदों में रखा उसी भगवान ने यग्य की निंदा की है ना यह थोड़ा सा सब्जेक्ट थोड़ा सा कॉंप्लिकेट है इसलिए कुछ लोग बगवान बुद्ध को तो मानते हैं लेकिन बुद्ध के विजारों को बुद्ध के उदेश को नहीं मानने के कारण एक सेर्टन लेवल तक अटके हुए है सो बगवान बुद्ध प्रकड हुए निंद सी यग्य विधे विदे मनें वीदी यज्य की वीदी और फिर एक शब्द है संस्कृत जहिदे गोश्वमें के अपसोस है ना निंदसी यज्य विदे अपसोस वाला शब्द है अपसोस हुए उनको बड़ा अपसोस हुआ के कल्यूग के प्रारंभ में अभी तो कल्यूग शुरू हुआ है कल्यूग की शुरू आतम है लोग वेदों को पढ़ते थे लेकिन वेदों को पढ़कर वेदों का मिस्यूज करने लगे बले वेदों में लिका है यग्य करना और यग्य में मनुष्य की बली देना पशुओं की बली देना पशुओं की बली देकर खुद नौनवेज खाते थे खुद मांस खाते थे तो स्वयम मांसा हार भी करने लगे और वेदों के नाम पर भगवान ने देखा ओ ये यग्य में पशुओं की बली दी जाती थी कव सती यूग में और उन यूगों में सत्यूग त्रेता में जब यग्य में पशुओं की बली दी जाती थी तो वो पशुओं देवता का और उपदारण करके स्वर्ग में चला जाता था क्योंकि यग्य करने वाले ब्रामन पवित्र थे ब्रामनों के मंत्र प्रवित्र थे यजमान के उद्देश्य पवित्र थे पवित्र घी पवित्र सामगरी थी कि पवित्र अगनी थी आज कहां पवित्रता है और यदि आज किसी भी प्रकार की पवित्रता नहीं है हम उसी बातों को हम फॉलो करेंगे तो बिचारा जो पशु की बली देनी है वो देवता बनना चाहिए वहां पशु बिचारा वेशेही कट जाएगा इसलिए शास्त्रों में कहा गया अश्वमेगं गवालंभं कलो पंच वर्जयेत सीधा कह दिया कल्यूग में पांच चीज वर्जित हैं उनमें से एक हैं अश्वमेध यग्या मतलब यग्यों में बली देना यह कल्यूग में पॉसिबल नहीं है लेकिन वेरभी कुश लोग व पशुओं की बली देते जा रहे थे और आतंक मजाए लोग अब श्लोक की तीसरी लाइन में देख सकते हैं दूसरी लाइन में सदय रदय दर्शित पशुगातम इस प्रकार से कल्यूग के प्रारम में पशुगातम पशुओं का घात हो रहा था पशुओं को मार रहे थे और पशुओं को मरते हुए देखकर सदय रदय उनके रदय में भगवान बुद्ध के रदय में दया आ गई कि और केश वद्रीत बुद्ध शरीर और बुद्ध उतार लेकर निंद सी यज्य विधे अपने ही द्वारा बनाई हुई यज्य विधी की निंदा कि भगवान बुद्ध आये और लोगों को कहते थे ये पशुओं की बली मत करो तो लोग कहते थे अरे विधी वेदों में निदा कि पशुओं बुद्ध को रदय में पत्थर रखकर कहना पड़ा छोड़ो ये वेद गलत है वेद असत्य है वेदों को मनना छोड़ो मैं कहता हूँ पशुओं इंसा मत करो तो उन जो लोग वेदों के नाम से पशुओं इंसा कर रहे थे उन लोगों को रोकने के लिए भगवान बुद्ध ने वेदों की निंदा कर दी और कहे दिया वेदों की कोई जरूत नहीं है लेकिन इसका अर्थ ये तो नहीं है न के वेदों की जरूत नहीं है वो तो एक special situation में भगवान बुद्ध ने कहा था लेकिन समाज के कुछ लोग भगवान बुद्ध के उस बात को पकड़ लिये और आज भी वेदों को नहीं म बानते हैं शान्ती परमधर्म मानते हैं वेद में बानते हैं ये सारी बात आप एक example से समझ जाओगे हैं जैसे मां अपने बेटे को दूद पिलाती है चलो बेटा दूद पिलो चलो दूद पिलो चलो दूद पिलो अब दूद में केल्शम है, बहुत सारे गून है, तो मा तो पिलाती है दूद, एक दिन बेटा भी माद, अब बेटे को दूद की आदत लग गई, और बेटा को बुखार आ गया, डॉक्टर ने कहा कि एक सप्ता, एक वीक इसको दूद मत पिलाना, अब बेटा कहता है कि मुझे दूद चाहिए, मा कहते हैं नहीं दूद नहीं पिना है, मुझे दूद चाहिए, मुझे दूद चाहिए, अब बहुत जबर जबर जब, इसको बुखार आया है, बिमार है, तब मा को कहना पड़ा, कि बेटा ये दूद गंदा होता है, ये गंदा होता है वो एक स्पेशल समय के लिए जब बेटा का रोग ठीक हो जाए बिमारी ठीक हो जाए फिर तो दूद अच्छा है न तो जब तक पशु इंसा जीव इंसा हो रही थी तब तक भगवान बुद्ध का यसी दान्त था के वेद गलत है लेकिन जब सिचुएशन कंट्रोल में आ गई एक सभ्य समाज निर्मान हो गया तब तो वेदो की ज़रुवत है शायद आप लोग समझ रहे हैं सईस्परकार से बगवान बुद्ध गया में हमारे भारत वर्ष में गयातिर्थ है गयातिर्थ में अंजना के पुत्र के रूप में बगवान बुद्ध का जन्म हुआ और अपने आचरण से समाज में ये अहींसा और शांती का धर्म पहलाया ये भगवान बुद्ध को फॉलो करते हुए उनके मर्म को समझना होगा कई बार जो दिखता है वो ता नहीं है भगवान बुद्ध ने जो कहा उसके मर्म को समझना है माने कहा के दूद गंदा होता है मतलब special situation में गंदा होता है इस प्रकार से भगवान बुद्ध का अवतार और दस्वा अवतार हुआ के होने वाला है दस्वा अवतार हुआ नहीं है होगा और वो है कल की अवतार कल की अवतार कल की हम जिस यूग में रहता है इस यूग का नाम क्या है कली एक्चुली आपको बताएं हम लोग सत्यूग में होते हैं हम लोग अभी सत्यूग में बैटे होते हैं लेकिन एक प्रब्लम हो गई ना तो कल यूग आ गया शिमद भागवत जी के प्रतमस कंद में कता है जब भगवान सी कृष्ण स्वधाम चले गए और यह पता चलते ही पांडों भी स्वधाम चले गए परिक्षित को राजा बनाया और महराज परिक्षित एक दिन दिग विजय करके अपने राज्य में वापस लोटे तो उन्होंने देखा एक चोकाने वाला द्रश्य देखा और वा द्रश्य क्या था सुझ्जी भागवत में कहता है दर्म पदे केन चरण विच्छा यामुश लभ्यगाम समाश्रू वदनाम इव विवत्साईव मातरम एक बेल एक सांड एक बूल जिसके तीन पाउं काट दिये थे और वो एक पाउं पर खड़ा था और बाजू में गव माता खड़ी थी और गव माता की आँखों से अश्रू की दारा बह रहे थी रो रही थी और परिक्षित उसी समय वहाँ पहुँच गया है अब परिक्षित के राज्य में आज तक किसने मच्छर भी नहीं मारा था और जाकर के उस बेल को कहते हैं तुम्हारे तीन पाउं किसने काटे किसने काटे कुछ बोला नहीं कि राजन आप ही बुद्धिमान हो आप ही फैसला करो राजा ने यहाँ वहाँ देखा तो साक्षात कलियूग राजा का रूप लेकर हाथों में तलवार खुन टपक रहा था समझ गये कि इसी कलियूग ने उस बेल के तीन पाउं काटे धर्म के तीन चरण काटे महराज परिक्षित कलियूग के पास गए और म्यान से तलवार खिंची और कलियूग को मार नहीं गए वह साक्षात कलियूग परिक्षित के चरणों में गिर गया महराज जीवन दान दीजिए परिक्षित महराज कहता है जहां तक मेरा राज्य है न मेरे राज्य को छोड़के अब भी इसी वक्त चला जा कलियूग ने कहा परिक्षित आपका राज्य तो पुरी दुनिया में है पुरी धर्ति आपकी है इस दर्थी पर कहीं तो स्थान दो परिक्षित ने चार जगव पर स्थान दिया जानना चाहोगे पक्का बुरा नहीं लगेगे ना मानोगे ना मैं शलोक के साथ कहूँ अब्यर्थी ततदा तसमे स्थाना नी कल ये ददो दूतम पानम स्तिरिय सुना यत्र अधर्म चतुर विदा चार जगव पर कलियूग को स्थान दिया माराज परिक्षित ने सबसे पहला स्थान दिया दूतम कलियूग इस दुनिया में जहां जुवा खिला जा रहा हो उसके सीर पर जाकर बैढ़िया जुवारी योग के सीर पर कलियूग चड़ा होता है जो लोग जुवा खिलते हैं उस पर कलियूग चड़ जाता है इसलिए जुवा नहीं खिलना चाहिए नो गैंबलिंग शुल प्रभु पाजी कहते थे दूतम पानम दूसरा स्थान पानम जहां लोग नशा करते हैं वहां जाओ शराब का नशा, सिगरेट का नशा चाई कोफियादी का नशा वहां कल्यूग का वास होता है स्त्रियह स्त्री और पुरुष के बिश्म जहां अवेध संग होता है वहां कल्यूग का वास होता है और चोता है सुना, सुना माने जहां मांस, मच्छी, अंडे पर माटी खाई जाती है वहां कल्यूग का वास होता है ये चार काम जो करते हैं न कल से अपने आपको धार्मिक कहना बंद करें बागवत के अनुसार ये चारो कारिय अधर्म के कारिया है ये चारो अधर्म के स्थान है यदि ये चार कारिय ये चार पाप करते रहें आप चाह कर भी धर्म के मार्ग पर टीक नहीं पाऊगे क्योंकि ये पाप आपको धर्म करने ही नहीं देंगे So, कल्यूग को इस चार जग़ पर स्थान दिया और कल्यूग इन चारों जग़ पर पहुँचा और कल्यूग ने अपने ऐसी माया रची साड़े पाँच ज़ार वर्ष में तो कल्यूग अपनी चरम परम सिमा पर पहुँच गया प्रभु ने सोचा होगा, परिक्षित ने सोचा होगा, धीरे धीरे आगे बढ़ेगा वैसे कल्यूग चार लाख 32 ज़ार वर्ष का है लेकिन कली की शुरूवात में ही कैसी परिस्तिती आजकर हम लोग देखते हैं आगे न जाने क्या होगा सो आज पुरे विश्व में इवन भारत में भी पुरी दुनिया में जूदा खिला जा रहा है मांस खाया जा रहा है अंडे खाये जा रहे हैं अधर्म किया जा रहा है नशे किये जा रहे है इस परकार पाप हो रहा है महराज परिक्षित जानते थे कि कलियूग ये सब पाप करवाएगा इस धर्ती पर पाप का बोज बढ़वाएगा यदी परिक्षित जानते थे तो फिर कल्यूग को रहने क्यों दिया मारी दिया होता तब सुझ ने बहुत सुन्दर बाद बताई कि परिक्षित ने देखा कि कल्यूग में दोश बहुत है लेकिन कल्यूग के लाखों दोशों के बीच में एक ऐसा गूण है जो किसी युगों में नहीं है कल्यूग दोशों का निदी है कल्यूग दोशों का समुद्र है जैसे समुद्र में पानी ही पानी होता है वैसे कल्यूग में दोशी दोश है क्या कहां? थोड़ा शलोक समझे कल्यूग दोशों का सागर है तो फिर ये कहना फलाने भक्त में तो ये दोशे है कोई समुद्र के बीज में खड़ा रहकर करें ओह यहां तो बहुत पानी है तो तू पानी के बीज में तो आया है इसमें आश्चरिय क्या है इस भक्त में ये कमी फलाने भक्त में ये कमी उसमें वो कमी तो कमी का तो समुद्र है न कल्यूग इसमें कोई आश्चरिय नहीं है और इसी को गाते रहना इसी में टाइम बरबाद नहीं करना चाहिए इस दोशों के समुद्र के कल्यूग में एक महान गूण है तोड़ दे इसा गूण जो न सत्यूग में है न द्वापर में न त्रेता में है वो महान गूण कौन सा कहते हैं सत्यूग में जिस भगवान को प्राप्त करने के लिए लाखो लाखो वर्ष तक ध्यान किया जाता था फिर भी वो भगवान नहीं मिलते थे त्रितामे जी सिश्वर को प्राप्त करने के लिए हजारों यग्य करने पड़ते थे तब भी भगवान दुरलब थे और द्वापर यूग में लाखो करोडो रुपिये खर्च करके जो परीचरिया करनी पड़ती थी फिर भी जो भगवान नहीं मिलते थे वो भगवान कल यूग में मात्र हरी नाम लेने से प्राप्त हो जाएंगे किर्तनात एव कृष्णस्य मुक्त संग परंब्रजेत ये गूण है कल यूग का अन्य यूगों में इश्वर की प्राप्ती बहुत दुरलब थे कल यूग में आसान हो गई मेरे गोश्वामी तुलसिदास जी ने तो कहा कल यूग यूग सम आन नहीं कल यूग जैसा कोई यूग नहीं है यदि थोड़ा सा समझ में आ जाए तो कल यूग जैसा यूग नहीं क्योंकि यहां कूछ नहीं करना केवल हरी नाम लो और भवसागर को पार हो जाओ कल यूग केवल नाम आधारा और सुमिरी सुमिरी उतरो भव केवल ना केवल ना कितनी बड़ी राए इसलिए माहराज परिक्षित ने सोच समझ के कल यूग को रहने दिया अब हमारे उपर डिपेंड करता है कि हम वो दोशों में ही फसे रहें कि इसके गून को समझ कर बेनिफिट ले ले बहुत बड़ा सेल है भकतो सेल केवल हरी नाम लेकर रदई की शुद्धी और प्रवो की प्राप्ति बड़ाती है सूत जी भागवत के प्रारम में ही कह दिये आपन संसूरुतिम गोराम हम सब लोग इस गोर संसूरुति में भवसागर में फसे हैं फसे हुए हैं लेकिन इस गोर संसूरुति में फसा हुआ आदमी विवश होकर भी कृष्णस्य नाम ग्रिनन कृष्ण का नाम लेता है तो तता सद्य विमुष्चेत तुरंत ही इस भवसागर से मुक्त हो जाएगा क्योंकि यद विभेती स्वयम भयम क्योंकि भगवान के नाम से भई भी भई भी भीत हो जाता है महा काल भी उसका कुछ नहीं बिगाड सकता जो हरी नाम लेता है यमराज भी उसका कुछ नहीं बिगाड सकता जो हरी नाम लेता है जो नाम के आश्रे में और शिमद भागवज्जी में अजामिल आदी प्रसंग इसके ज्वलंत प्रमान है उसी अजामिल प्रसंग में शुक्देव गोस्वामी ने कहा न तथा यगवान राजन पुय तथा आधि भी तथा कृष्णार पित प्राणा तथा पुरुष निशेवया राजन किसी भी जीव को पवित्र करने के लिए हरी नाम, कृष्ण का नाम, राम का नाम, विष्णु का नाम, प्रभू का नाम किसी भी जीव को जितना पवित्र करता है उतना न होम, हवन, यग्य, तप ये सब मिलकर भी नहीं कर सकते है नहीं कर सकते है हरी नाम से जितनी पवित्र का आती है कि पत्नी अन्य किसी से नहीं आते हैं कि कई वार हम लोग देखते हैं हरिद्वार में यहां वहां कहीं जाते हैं आखों से द्रश्य लगवग हमें दिखाए देता है कि कई लोग अपना घर त्याग देते हैं अपनी ऑफिस त्याग देते हैं अपना परिवार त्याग देते हैं पत्नी बच्चे सब कुछ त्याग कर अरिदवार चले आते हैं भगवा धारण कर लेते हैं लेकिन रोज सुबह उठकर चाई की लाइन में खड़े रहते हैं, गांजा फोगते हैं, गांजा पीते हैं, बीड़ी पीते हैं, मतलब पूरा परिवार छोड़ दिया, दुनिया छोड़ दी, पत्नी छोड़ दी, बीडी नहीं छोड़ पाए, बीबी छोड़ दी, बीडी नहीं छोड़ पाए, क्यों? क्योंकि रदई मलान है, रदई की पवित्रता नहीं है, और हमारे इसकॉन जैसी संस्था में आप आई यह बेटा चाई पिओगे तुरंद मना कर देगा चाई नहीं पिनी चाहिए हमारे बच्चे जब दुकानों में जाते न कोई आदमी फ्री में कोई वस्तु देता है न तो पहले वो चेक करते हैं इसमें ऑनियन गार्लिक तो नहीं है इसमें एग तो नहीं है वो लोग साट-साट साल के बूड़े हो गए लेकिन गांजा और चलम सिगरेट नहीं छोड़ पाए और यहां पांच-पांच साल के बच्चे प्याज लसुन चाय आदी नहीं लेते कारण क्योंकि यह छोटे-छोटे बच्चे हरी नाम ले रहे हैं हरी नाम लेकर पवित्र हुए हैं जब तक हरी नाम नहीं लोगे न चाहे कितनी हूं तपस्या करलो कितना हूं त्याग करलो यह रधै पूर्ण शुद्ध नहीं होगा रधै शुद्ध होगा एक मात्र हरी नाम से और कल्यूग में तो अरी नाम के लवा कर भी क्या सकते हैं मुझे बताओ चलाओ आप में से कौन यग्य कर बाता है बता है जब नया घर बनाते है न तो मोटा उपाड़े पंडी जी को फोन करते हैं कि वास्तु मुरत करना है यग्य करना है पंडी जी जब यग्य का लिष्ट देते हैं तो फोन में ही पसीन आ जाता है इतना इतना लाना पड़ेगा और फिर जब यग्य में बेटते हैं तो आदे घंटे में तो विचारा कहां यग्य हमसे हो सकता है कोई यग्य हो महवन कुछी हरी नाम हो सकता है शिपाशिदर स्वामी चिच्चोर प्रभू भावार्थ दिपीका तपन्तु तापे प्रपतन्तु परवता दटन्तु तिर्थानी पठन्तु चागमान यजन्तु यग्य विवर्धन्तु वादे हरी विना नेव मृतिम तरंती तपन्तु तापे अपने शरीर को कितना भी तपा दीजिए प्रपतन्तु परवता परवत से गीरिए दटन्तु तिर्थानी सारे तिर्थ कर लीजिए यजन्तु यग्य सारे यग्य कर लीजिए विवर्धन्तु वादे सारा वाद वेद पढ़ लीजिए लेकिन जब तक हरी नाम नहीं लोगे तब तक उद्धार नहीं हो सकता मुक्ति नहीं हो सकती हरी विना नेव मृतिम तरंती हरी नाम की महिमा अदभुत गरुड पुराण मां आटो मारो जाएं अम मेरा पशी मारो यह नहीं पिला जीते जी मार लेते हैं मरने के बाद क्या तो गरुड पुरान है जीते जीते सून लीजिए गरुड पुराण में लिखा है गरुड पुरान है क्या लिका है क्या लिका है मैं भूलकिए गरुड पुरान में लिखा है क्या लिखा अपर गोटो थे हो मैं नहीं भूलता, सब याद होता है पोरो लवचु पोरो गरुड पुरान में लिखा है गोकोटी दानम, ग्रहने खदस्य, प्रयाग गंगो, कोटी कल्प वास, यज्या युतम मेरू सुवर्ण नामम, गोविंद नामन सत्समं सतांचे गोकोटी दानम बड़ा भारीश लोग है भक्त गरुड पुरान में गोकोटी दानम करोडो गाय का दान करो, कितनी? कभी किया आप ने? अमरे वाँ शादी होती ना? पेलू पेलू मंगली यूँवर तायरे पेले मंगल शेना ते दान तो अमरे वायन वो दान देते हैं पेले मंगल सोना ना दान फिर चांदी का दान फिर एक आता है गाय का दान मोटा आओ पड़े गाते कितने भावस हैं गायो ना दान दे वायन हैं सो रुपिया क्या दे लोहे की गाय के वो गाते हैं गायो ना दान दे वायन हरे तारू दान यह यह इतनी गाई दान देके हम तो पेपर में चपाते हैं खैर लेकिन कहता है गरुड पुराण में गो कोटी करोडो गाई अब इसलिए कहना परता है ओरिजनल हो चलने फिरने वाली करोडो गाई का दान और वो भी ग्रहन के दीन गोकोटी दानम ग्रहने खदश्या संबूस् pleased गायों के दान की अपने अपनी महिमा होती है लेकिन ग्रहन के दिन तो कोटी कुणा बढ़ जाती है सवाप जोड़ते जाए है上 सरवाला करते जाएं गोकोटी दानम ग्रहने हो दस्य करोड़ों गायका दान ग्रहन के दिन करो और जितना फल मिलता है उतना होल्ड करो पिर आगे कहते हैं प्रयाग गंगो कोटी कलप वास तिर्थ राज प्रयाग के थट पर कोटी कलप तक वास करो जितना पुन्य फल मिलता है वो भी जमा करो कितना जमा हुआ आपसे करोड़ो गाय का दान जमा कर लिया और प्रियाग में कोटी कल्प रहकर जो फल मिला वो जमा कर लिया और फिर आगे कहते हैं यग्या युतम मेरू सुर्ण दानम रोज सुबह उठकर सुमेरू परवत जितना सोने का दान करो मिला और इस अब जमा कर लोगे इतना इतना फल भी Krishnah के नाम के सोवए हिसी की भी बराबरी नहीं कर पाएगा गोविंद नामन समम सतान चे तो भी छोड़ोना मंगर कमारी सिधे शुरू करता है हरे क्रिश्ना पर शिर्टेश्णा क्रिश्णा करें हरे राम हरे राम रामराम हरे हरे तंसी तप दान देन ऊंग नती आओ थी छोड़ो ना है उंजा गरा यही सिथा शुरू करो हरी ना या हम Code लिखते हैं चहु जुग चहु शुरुत नामघ प्रभाव लेवल कलयूग नहीं चारो वेदल चारो शुरूती चारो युगवमें सत्यूग में भी ध्यान करने के बाद नाम तो चाहिए था सत्यूग में द्रू महाराज ध्यान किये लेकिन नाम तो लिए ना ओम नमो भगवतिवासु दिवाई तो सत्यूग में भी नाम का प्रभाव, तृता में भी नाम का प्रभाव, द्वापर में भी नाम का प्रभाव लेकिन कल्यूग में तो नाम के अलावा और कोई आप्शन ही नहीं है केवल नाम, हरी नाम और नाम पुछा गया कहो कहा लगी नाम बढ़ाई नाम की महिमा कितनी है गोई सामी जी कहते हैं नाम की महिमा रामन सकही नाम गुण गाई हरे स्वयम भगवान भी अपने नाम की महिमा नहीं बता सकते क्योंकि हरी से बड़ा तो पसी लोने हरे क्रिष्णा हरे क्रिष्णा क्रिष्णा हरे हरे राम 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 हरे और भी सारे वानर रीच बालू बड़े बड़े परवत पत्थर ला लाकर नल नील वानर को देते थे और नल नील वानर राम नाम लिखते थे समुद्र में डालते थे राम नाम का क्या प्रवाव बड़े-बड़े पत्थर परवत समुद्र में तेरने लगे बड़ा उद्यम चल रहा है राम जी ने सोचा विचारे सब महनत कर रहे हैं मैं भी महनत करूँ मैं खड़े-खड़े क्या कुछ तो टाइम पास कुछ तो करना पड़ेगा राम जी ने सोचा अपन भी थोड़ी मेहनत करता है राम जी ने एक पत्थर उठाया बोले ये सब को डिश्टर्ब नहीं करना है थोड़ी दूर जाकर किसने का ओ प्रभू ओ राम नाम तो लिखवा लो मैं खूद राम हूँ राम नाम लिखा ने कि तुम लोगों को जरूरत है मैं तो खूद राम हूँ मुझे क्या जरूरत है राम जी बड़े confidence में बिना राम नाम लिखे पत्थर डाला डूब गया राम जी को टेंशन होने लेगा आजू बजू में देखने लगे कल सुबह निउस्पेपर में आएगा कि देखा तो पीछे अनमान जी खड़े थे यह अनमान तो किसी को बोलना मत है यार यह इज्जत का फालूदा हो जाएगा अनमान जी ने इतना ही कहा कि प्रभू आप जीसको डुबाना चाहो उसे कौन तार सकता है और आपका नाम जीसको तारना चाहे उसको कौन डुबा सकता है हरी से बड़ा हरी का नाम है आप इतिहास के पत्ते पलटने की छूट है वक्तो हरी ने कितनों को तारा हरी नाम ने कितनों को तारा अब गिन दीजिएगा हरी ने गीन चुन कर कितनों को रामजी ने कितनों को तारा गीन चुन कर लेकिन हरी नाम ने लाखों को तार दिया है लाखों को तार दिया पर पचास वर्ष पूर्वः मेरे परम गुरु देव एसी भक्ति विदान स्वामे शिल प्रभुपाद इस वरिंदावन में रहते थे और इस वरिंदावन में रहकर श्रुमद भगवत गीता और श्रुमद भागवत को इंगलिश भाषा में ट्रांसलेट किये पर अपने गुरु की आग्या को शिरोधारिय करके भारत से अमेरिका गये कारगो जहाज में बैठकर एक महिने की दुर्गम यात्रा में बैठकर कई हाट अटेक आए सब को जेलते हुए सतर साल के संत अमेरिका बॉष्टन बंदरगाह में उत्रे उन दिनों अमेरिका की स्थिती कैसी सब लोग शराब के नशे में लेश्डी के नशे में यह शराब पीकर नशा कम पढ़ रहा था तो इंजेक्शन से इंजेक करते थे और चोवी सो घंटे नशे में और शिल प्रभुपाज जी ऐसी परिस्थिती में पहुंचे और एक वरुक्ष के नीचे बैठकर हाथ में करता लेकर भगवान का नाम गाने लगए है है हरी नाम गाने लगए है वस्तु शक्ति का प्रभाव होता है यह वस्तु शक्ति जो न प्रभुपाज जी इस महामंत्र को गाने लगे है और दिरे दिरे सब लोग आकरशित होने लगे है पहले तो समझ में नहीं आ रहा था है लेकिन नाम तो अपना काम करता है वो लोग शराब के नशे में जूलते हुए जूमते हुए महामंत्र को सुनते थे और महामंत्र की द्वनी यह वाइब ईड्रेशन इतने प्योंच ने पवित्र है कि कोई भी कैसे भी सुनता है बोलता है तो धिर दिरे वह चीद को रदड़ी को शुद्द करही देता है में तो महा मंत्र की ध्वनी करन में जाती रही जीवा से बोलते रहे और धिरे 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 रदय शुद्ध हुआ और एक दिन ऐसा आया कि जो लोग शराब के नशे में जुम रहते हैं शिल प्रभुपाद जी ने पुरी दुनिया को महा मंत्र के नशे में जुमा दिया हरी नाम के नशे में जुमा दिया हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्णा और रहे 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 रहा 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 मोरा में से इस कलिज़ में महामांसar इस इस कलिज़ में महामंत्र का सहारा लेकर हरी नाम को आश्रीत होकर जीव अपना कलियान 차昨 कवित्र हो जाता है परन्तु इतनी इतनी महिमा सुनने के बाद भी इतने इतने सादू संत महत्माओं के द्वारा कहने पर भी जब जीव समझता नहीं है और फिर पाप में लगा रहता है और पाप तो दल दल जैसा है दल दल में कोई फस जाए पर जितना निकलने का प्रयास करें वह अधिक फस्ते जाता है है कि सो दल दल में जीव फस्ते जाएंगे अब भविश्य वानी हो रही है शुमद भागवज्य में क्योंकि कल की उतार हुआ नहीं न होने वाला है तो शुक्देव जीने भविश्य वानी की कि जो लोग हरी नाम का आश्रही लेंगे वो तो तर जाएंगे आप लोगों की तर आपने लिया है आश्रही यदि नहीं लिया है तो कथा के बाद यहां व्यास्पिट के पांस आ जाईएगा आप सब के लिए हमारे पांस हरी नाम माला है और जिसको संकल्प लेना है वो यहां आकर ले सकता है फ्री में है तो पहले यह टेंचन होता है कि आप कुछ जीवन का उद्देश एक मात्र शी चैतन्य महाप्रभु की आज्या हरी नाम और भागवत का प्रचार है और भागवत हमारी जीविका नहीं भागवत हमारा जीवन लेकिन हम गगडा परिवार जैसे भक्त मिल जाता है तो यहां हम दोडने लगते हैं खुला मार्ग मिल जाता है यह सनातन धर्म का प्रचार करने का अरी नाम बाटने का एक हाइवे मिल जाता है जब ऐसे भक्त मिलता है सो अरी नाम का अश्रे लेकर लोग तर जाएंगे लेकिन जो अरी नाम का अश्रे नहीं लेंगे वो पापों में उलस्ते जाएंगे अनेको प्रकार का आतंक बढ़ेगा, क्लेश बढ़ेगा, क्रोध बढ़ेगा, महामारी बढ़ेगी, दुश्काल बढ़ेगा, कोविड तो एक देखा, एसे बड़े बड़े नए नए रोग आएंगे और इस धर्ती पर एक दिन ऐसी स्थिति आएगी, के भाई भाई को काट कर खा जाएगा, ऐसी परिस्थिति आएगी, पर जिस परिस्थिति में केवल पाप ही पाप बचेगा, उस समय भगवान का ये दश्वा आउतार कलकी के रूप में प्रकट होगा, एक दिव्य धवल घोड़े पर सवार होकर हाथ में तलवार लेकर प्रभू आएंगे, और दुष्टो का विनाश करेंगे, शंबल ग्राम मुख्यस्य मुरादाबाद में, विश्णु यशा नाम के ब्रामन के घर पर प्रभू का प्राकट्य होगा, भगवान कलकी का, इस स सो इस प्रकार, दश अवतार हम सबने श्रवन किये हैं, परंतु इस कल्यूग में, जिवों का उद्धार करने के लिए, भगवान के दो-दो अवतार आये हैं, एक बुद्ध और दूसरा कल की आने वाला है, फिर भी भगवान ने सोचा के इस कल्यूग में, भयंकर कलह है, और इस भयंकर कलह के कारण, मेरे अवतारों से काम नहीं बनेगा, अवतारों को भेजतो राओं, बुद्ध और फ्यूचर में कल की, लेकिन इससे काम नहीं बनेगा, तब भगवान ने सोचा के मुझे ही इस धर्ती पर जाना होगा, तब कल्यूग के प्रारम में आज से 535 वर्ष पुर्व स्वयम भगवान सी कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के रूप में प्रकट हो गया शी चैतन्य महाप्रभु की जाए कि अब कि आप सब तो जानते हैं कि भागवत को लेकर देश-विदेश में जाना होता है जब हम चैतन्य महाप्रभु की बात करते हैं तो लोग ऐसा करते हैं कि हाँ हम भी चैतन्य महाप्रभु को मानते हैं बंगाल में जन्म हुआ और लेकिन वो तो संत थे ना वो तो एक भक्त थे लेकिन उसे एक भक्त के रूप में संत के रूप में मानते हैं लेकिन आपकी जानकारी के लिए जहां अवतारों के चरित्र की बात हो रही है ऐसी स्थिति में श्री चैतन्य महाप्रभू अवतार भी नहीं श्री चैतन्य महाप्रभू स्वयम भगवान कृष्ण है स्वयम कृष्ण है और ऐसी स्थिति में क्या होगा जानते हैं जो लोग पहली बार इसे सुन रहे कहेंगे यह तो आप लोग इस आपका फेथ है ना इसलिए आप लोग बोलते हो भाई प्रमान होना चाहिए कितना पूंवस एकजार प्रमाण है कि वन थाउजन प्रमाण जैं आ के चैतन्य महाप्रभू स्वयम भगवान कृष्ण है और आपकी जानकारी के लिए प्रमाण किसको कहते हैं पेले ये समझ दीजिये मैं कोई किताब लिख दू और कहूं कि ये प्रमाण आप कोई किताब लिखो कहो ये प्रमाण ये कोई प्रमाण नहीं प्रमाण माने वेदव व्यास जी की कलम व्यास ने जो लिखा वो प्रमाण है तो व्यास की कलम से एक हजार जगह पर निविदन किया गया कि कल्यूग में स्वयम भगवान से कृष्णा आये श्री चैतन्य महाप्रभु के रूप में अव्यास जिने ग्रंत लिखा अनन्त सहीता क्या ग्रंत है अनन्त सहीता में शिव जी को पारवती माता पूछती है कि हे शिव जी आपने मुझे राम कथा सुना दी आपने मुझे कृष्ण कथा सुना दी अब कल्यूग में जो भगवान होने वाले हैं उनकी कथा सुनाई है तब स्वयम्शी देवाधि देव महादेव कहते हैं कि देवी अईव राधिका कृष्ण सअईव गौर विग्र है यह देवी अभी अभी तुमने राधा और कृष्ण की जो कता मुझसे सुनी शिव जी पारवती को कहते हैं शें राधा और कृष्ण कल्यूग में राधा कृष्ण मिलीच सवरूप होकर गौर शिचेतन्य متने महाप्रवु' के रूप में प्रकट होंगे कहां प्रकट होंगे और के टो unaware दिपस्य ह्नवग द्वीप में मायापूर बंगाल sharpen Pare 12 m आप लोग कह सकते हैं हम भागवत सुन रहे हैं भागवत में कहां लिखा है एक नहीं कई जगह पर लिखा है थोड़ा सा दिमाग लगाईएगा स्क्रीन पर आप देखें इस ब्रज में जब कृष्ण सो दिन के हुए तो गरगाचारी आये थैं और नंद बावा ने देखा के गरगाचारी आये हैं नंद बावा ने उनको कन्विंस किया के मेरे बच्चों के नाम करण कर दीजिए तब गरगाचारी ने पहले बड़े भाय का नाम रखा और अब जब कृष्ण को अपने गोद में लिया श्रिमत भागवत दशम सकंद आठवा अध्याई तेरह वा श्लोक भागवत में लिखा हैं चैतनियों महाप्रवु का प्रमाण पहले भागवत से देख लेजिए श्लोक स्क्रीन पर आप देख सकता हैं आसन वर्नास्त्रयो यस्या ग्रिहनतो नुयुगंतनो शुक्लो रक्तततापीता पिदानिम कृष्णतां गता पिदानिम कृष्णतां गता श्री गरगाचारिय कृष्ण को अपने हाथ में लेकर ये श्लोक बोले थोड़ा सा समझी है आसन वर्नास्त्रयो यस्या ये नंदवावा आपका ये लड़का हर यूग में प्रकड़ होता है और आसन वर्न और वर्न को स्विकार करता है रंग को स्विकार मतलब ये अलग-अलग यूग में इसके शरीर का रंग अलग-अलग होता है अन्य तीन यूग में आपके इस बेटे के शरीर का रंग कौन सा था पहले रंग से समझी है भागवत जी से तो कहते हैं शुक्ल सत्यूग में आपका बेटा शुक्ल रंग का था शुक्ल मने सफेद रंग का त्रेता यूग में आपका यही आपका बेटा त्रेता यूग में रक्त लाल रंग का था यग्य अवतार सत्यूग में शुक्ल सफेद हंस अवतार पहले लाश्ट लाइन को देख लेजिए, लाश्ट में क्या करते हैं, इदानिम कृष्णताम गत, अभी द्वापर यूग में, इदानिम, वो समय तो द्वापर चल रहा था न, तो इदानिम कृष्णता गत, अभी ये काला बनकर आया है, सत्यूग में सफेद बनकर आया, त शुक्ल रक्त तथा पीत पीत मने पीला येलो तो कली यूग में पीत वर्ण के भगवान कौन से बुद्ध तो पीले रंके नहीं थे कल की भी पीले रंके नहीं है तो पीले रंके भगवान कौन श्री चैतन्य महाप्रभू श्रीमत भागवत जी में चैतन्य महाप्रभू का एलान हो रहा है शुक्लो रक्त तथा पीत ये श्री चैतनी महाप्रवुकाजिकर है इस श्लोक में शब्द है थोड़ा सा संस्कृत के स्कॉलर यहां बैठा है इदानिम इदानिम शब्द है ये इदानिम शब्द गरगाचारिय है इसलिए बोल्रहे हैं कि ये ईदानिम कृष्ण और पीत हर समय नहीं आते हैं इदानिम मनें इस बाषे इस बाषे मलब ब्रह्मा जी के एक दिन में एक बार यह आते हैं ब्रह्मा जी के एक दिन में एकत्तर मनवंतर सोरी चोदह मनवंतर और एक मनवंतर में एकत्तर चतुर्यूग है सो ब्रह्मा जी के मिलब चोदह मनवंतर में किवल एक बार यह पीला और काला आता है इदानिम शब्दकारत है इस बार इदानिम कृष्ण इस बार कृष्ण और इदानिम पीत इस बार पीत हर बार नहीं हर बार तो शुक्त शुक्ल रक्त हर बार यह होता है तो इदानिम शब्द को और डिटेल में हमारे आचारियों ने कहा कि ब्रह्मा जी के एक दिन में दौध होते हैं उस टोध मनोंद टर के सातव मनोंतर के 28 इस्वे जतुर यूग में दौपर में काला आता है और उसी दौपर के बाद जो कल्यूग होता है उसमें पीला आता है तो पिशले दौपर में आये कृष्णा और इस कल्यूग में ऐई शरी चैतन्य महाप्रयों महापरभु यह यूग आउतार नहीं है यह विशेश कारीय के लिए आप्ष्ठ कै सोय भगवान रिश्न प्रकत है और विशेश कार्यक के लिए स्वयम भगवान श्री चैतन्य महाप्रभू करकट हुए है यह तो वद्धश्वम स्कंद आई अब श्रुमद भागवत हमके ग्यारवे स्कंद में है श्रुमद भागवत के ग्यारवे स्कंद में नव योगेश्वर और मिथिला के राजा नीमी बहुत सुन्दर समवाद है नव योगेश्वर भगवान रुशब देव के नव पूत्र कवी हरी अंतरिक्ष प्रबुद्ध पिपलायन आविर होत्र दुरुमिल चमश कर भाजना ये नव योगेश्वर मुनी है मिथिला के राजा नीमी के वहाँ नव योगेश्वर पहुँचे और राजा नीमी ने एक-एक योगेश्वर को एक-एक प्रश्ण पूछा और नौवा प्रश्ण करभाजन रिशी को पूछा कस्मीन योगे कीस योग में भगवान कीस वर्ण के होते हैं और उस भगवान का रंग कौन सा होता है और उस भगवान को प्राप्ति करने का मार्ग कौन सा होता है ये बता दिजी क्या प्रश्ण था भागवत में ग्यारवे स्कंद में ये चार यूग है चारो यूगों में भगवान का अउतार कौन सा होता है उस अउतार का रंग कौन सा होता है उसको प्राप्ति करने का मार्ग कौन सा होता है तब करवाजन रुष्य ने इसका उत्तर 11 स्कंद में भागवत के अंत में दिया आप लोग कोगे हमने तो कभी भागवत में पढ़ा ही नहीं हम भागवत में पहले स्कंद से आगे बढ़ते ही कहा है मोटा उपाड़े शुरू करता है यह पहला स्कंद मांड पूरा होता है तब तक तो गरंती रख देता है फिर 2-5 साल के बाद फिर से पहला फिर से पहला 11 स्कंद में हम पहुचे ही कहा है और इससे भी बड़ी करूना क्या है पता है आदे लोगों को तो पता ही नहीं कि भगवत गीता अलग चीज़ है भागवत अलग चीज़ है कई वार हम लोग कहता है भागवत है आपके घर पे लाईए तो गीता ला कर दे देता है बोले यह तो भगवत गीता है बोले महराजी यह एक नहीं भागवत और गीता भगवद गीता माने जो कृष्ण ने कहा और भागवत माने कृष्ण ने जो किया सरलवाशान यदि एक सेंटेंस में आपको समझे कृष्ण ने जो कहा वो है गीता और कृष्ण ने जो किया वो है भागवाशान के सत्यूग में भगवान श्वेत वर्ण के होते हैं और भगवान का अवतार होता है हन्स और उस यूग धर्म उस यूग का यूग धर्म है ध्यान त्रेता में भगवान रक्त वर्ण के होते हैं नाम है यज्य और त्रेता युग का युग धर्म है यज्य द्वापर के भगवान शाम वर्ण के कृष्ण वर्ण के और उस भगवान का वर्ण है शाम वर्ण नाम है कृष्ण और उसे प्राप्त करने की द्वापर में जो वीदी है वो है परीचरिया नीमी महराज एकसाइट हो गया है कल्यूग में क्या है महराज यह बताई यह है कल्यूग में कौन भगवान उस भगवान का रंग कौन सा और कल्यूग में भगवान को प्राप्त करने की विधी कौन सी तब करवाजंद रुष्य ने कहा स्क्रीन में देखो स्क्रीन में श्रिवद वागवत ग्यारह स्वास्कंद पांचवा ध्याई बत्ती स्वाशलोक कल्यूक का जिकर करते हुए कहता है कृष्ण वरणम त्विशा कृष्णम सांगो पांगा स्त्रपार्शदम यग्ये संकिर्टन प्राये यजन्ती सीशु में धसा करवाजन रुष्ण एकादश कंद के पांचवे अध्याई के बत्ती स्वाशलोक कल्यूक के जो भगवान होंगे कृष्ण वरणन करेंगे कृष्ण को एक्स्पैन करेंगे कृष्ण को गाएंगे कल्यूक के बगवान क्या करेंगे क्रिश्ण वरणन का आर्थ होता है वर्णन करना गाना ओके एक अब वो कौन है जरा आप मुझे बताईएगा मैं समझ नहीं पा रहा हूँ सो कल्यू के भगवान क्रिश्न वर्ण क्रिश्न का वर्णन करेंगे अच्छा कल्यू के भगवान का रंग कौन सा होगा तो त्विशा त्विशा मने रंग कलर कौन सा होगा अक्रिश्न क्रिश्न मने काला और अक्रिश्न मने काला का ओपोजिट गोरा तो कल्यू के भगवान के से होगे गोरे तो कल्यू के जो भगवान है वो क्रिश्न वर्ण क्रिश्न का वर्णन करेंगे और उनकी अंग कांती गौर वर्ण की होगी अच्छा शस्त्र कौन सा होगा उनके पास राम के पास धनुष कृष्ण के पास सुदर्शन ये जो कल्यूग में है उसके पास शस्त्र कौन सा होगा तो कहते हैं संग उपअंग पार्षदम उनके साथ उसके पार्षद ही उसके शस्त्र का काम करेंगे उनके साथ जो उनके पार्षद होंगे नित्यानन प्रभू, अद्वेत आचार्य, श्रिवास, गदाधर उनके पार्षद उनके शस्त्र का काम करेंगे अच्छा उस भगवान को प्राप्त करने की वीधी क्या है युगदर्म क्या है कल्यूग का बले यग्ये तिसरी लाइन में शायद दिखा है यग्ये बले यग्ये कौन सा? क्लेरिफिकेशन करो तो कहते हैं संकिर्टन हाई संकिर्तन यग्ये इस कल्यूग में जो बुद्धिमान व्यक्ति होगा वो संकिर्टन के द्वारा शी चैतन्य महाप्रभु की शिक्षाओं को लेकर धर्म का पालन करेगा भक्ती करेगा और मुर्त्यू के बाद भगवान के दाम को प्राप्त कर लेगा ये बुद्धिमान माना जाएगा सो इस प्रकार से शुमद भागवज्जी में श्री चैतन्य माना थे शी चैतन्य महाप्रभु नहीं कृष्ण को गाया, कृष्ण वर्ण शी चैतन्य महाप्रभु ही त्विशा अकृष्णम गौर वर्ण के थे और संग उपंग पार्षद के साथ आये थे तो शिमद भागवज्जी में चैतन्य महाप्रभु का जी करते हैं चलो भागवज्जी इतना फेमस आपकी द्रश्टी से ग्रंथ नहो, महाभारत ग्रंथ कितना फेमस है, हम लोग महाभारत में विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करते हैं, तो विष्णु सहस्त्र नाम जो है, श्लोक फॉर्म में है इसको नाम में आप लोग शाहिद बोलते हैं तो विष्णु सहस्त्र नाम का एक श्लोक स्क्रीन पर आप देख सकते हैं सुवर्ण वर्ण हेमांगो वरांग स्चंद नांगदी सन्या सक्रित शांत निष्ठा शांती परायन है ये क्या है ये विश्णु सहस्त्र नाम है विश्णु के 1000 नाम है ये अच्छा विश्णु के 1000 नाम थोड़ा सा विचार करो विश्ण को 1000 नाम में से ये सब नाम है तो सुन्दर वर्न का जो वर्नन करते हैं, यहां वर्न का पहला जो वर्न है, उसका अरत है वर्न माला, वर्ड, शब्द, सुन्दर शब्द का वर्नन करते हैं, तो भगवान विश्णु का कौन सा ऐसा आउतार, जो सुन्दर शब्द ऐसे कृष्ण का वर्नन करता है, कृष्ण का किर्टन करता है श्री चैतन्य महाँ प्रभभ यह थोड़ा हाड लगेगा आपको समझने में टाइम लगेगा लेकिन आगे जो है न यह तो बिल्कुल क्लियर है भगवान विश्णु का एक नाम यहां लिका हेमांग विश्णु सहस्तर नाम में इस श्लोक में भगवान विश चेंचेद करें तो क्या होगा हेम अंग हेम मने सोना और अंग मने शरीर सोने के रंग जैसा जिसका पीला शरीर है उसे कहते हैं में अब बताइए कि बगवान विश्णु के इतने सारे अवतारों में कौन सा स्वरूप ऐसा है जिसके शरीर का रंग पिले वर्ण का है एक और मात्र एक श्री चैतन्य महाप्रभू विश्णु सहस्त्र नाम में भी श्री चैतन्य महाप्रभू का जिकरबा बाकी सब छोड़ दिजिए एक चीज़ को देख लिजिए इस शलोक में सन्यास क्रित तीसरी लाइन में लिखा है विश्णु सहस्त्र नाम में सन्यास क्रित भगवान विश्णु ने सन्यास लिया अब बताओ भगवान ने कीस रूप में सन्यास लिया कौन सा ऐसा उतार कौन सा ऐसा रूप जहां भगवान विश्णु ने सन्यास लिया हो आप कितना हुँ सोचो आंसर यही होगा कि सन्यासक्रित श्री चैतन्य महाप्रभू श्री चैतन्य महाप्रभू ने सन्यासरिया सो महावारत के अनुसार भी श्री चैतन्य महाप्रभू परम भगवान है स्वयम भगवान से कृष्णा है शिव पुराण में भी वड़ाना है कि किस प्रकार राधा और कृष्ण मिलिद स्वरुप शिचैतन ये महाप्रवु के रूप में प्रकट हो गए मन में प्रश्ण हो सकता है कि कल्यूग में भगवान सी कृष्ण आ गए और किसी को पता भी नहीं रहा कल्यूग में भगवान आये और प्राय लोगों को पता न रहा क्योंकि भगवान ही चाहते थे कल्यूग में जो भगवान का प्राकट ये हुआ वो प्रचन रूप से हुआ जान बूझकर कल्यूग में भगवान प्रचन रूप से आता है प्रकट रूप से नहीं आते यह सिक्रेट इश्वर है सिक्रेटली आते हैं प्रचन्न रूप से आते हैं तब इसका प्रमान क्या है प्रलाद महराज लगे आथ दिखाई दीजिए ना प्रलाद महराज कहते हैं के प्रभू प्रभू आपका एक नाम है त्री युगी इद्थम ननी तिर्यग इस प्रकार से आप कभी मनुष्य रूप दारन करते हो तिर्यग कभी पशू रूपदारण करते हो रुशी कभी रुशी का रूपदारण करते हो देव कभी देव रूपदारण करते हो अनेको अवतार अनेको रूप से आप प्रकड होते हो और प्रकड होकर हनसी विभावे यसी अपने भकतों की रक्षा करते हो और दूश कृतीयों का हननं करते हो लेकिन प्रभू आप सत्यूग, द्वापर और त्रेता में तो परकट रूप से आते हो चोथी लाइन आपको समझने जैसी है आप सत्यूग, त्रेता, द्वापर में तो परकट रूप से ये प्रलाथ ने कहा शिमद भागवत, सबतम सकंद 3 अद्याई और 38 नंबर के श्लोक में चन्न ह कलो इससे बड़ा प्रमान क्या हो सकता है शिमद भागवत जी में लिखा है व्यास जी ने लिखा प्रलाद महाराज कहते हैं क्या कहते हैं चन्न ह कलो मुझे नहीं लगते हैं इसके बाद अब कुछ जादा प्रमान और सोचने की जरूत पड़ेगी कलो कली यूग में चन्न छुपे रूप से आते हों आप चन्न रूप में प्रचन अवतार और क्योंकि आप चन्न कलो कली यूग में छुपे रूप में आते हो इसलिए आपका एक नाम है त्री यूगी क्योंकि तीन यूग में आप प्रकट रूप से रहते हो कली यूग में छुपे हुए रहते हो चलो अब यहां तक आपको समझ में आ गया हो तो फिर मन में एक प्रश्ण हो सकता है कि कली यूग में भगवान क्रिष्ण क्यों प्रकट होता है चैतनिय महाप्रभू के रूप में क्रिष्ण क्यों आते है तब कहते हैं अपनी इच्छा को पूर्ण करने के लिए वाहरे भगवान हमको तो इच्छा होती है कि आइफोन 15, 16 प्रो में आपको भी इच्छा होती है हम तो भाई चलो माया में फसे हुए जिए उपनी शद में लिखा है कि आप्ट कामस्य कास्प्रिहा जो आप्ट काम मुक्त काम है उसको काहे की कामना उसको काहे की इच्छा ऐसे तो भगवान को कोई बाहरी किच्छा नहीं होती लेकिन हमारे भगवान रसराज है हमारे भगवान रसीक शेकर है रसीक शिरोमणी है उसे रस चाहिए और हमारे भगवान सी कृष्ण जब ब्रज व्रिंदावन में आये न इस ब्रज व्रिंदावन में लिला करके गए भगवान ने सभी रसों का आस्वादन किया लेकिन एक रस से वंचित रह गए हमारे कनया सारे रसों को आनद किया और करवाया लेकिन हमारे कनया को एक रस अदूरा रह गए आप को कि कनया को एक रस अदूरा रह गए कौन सा गन्ना रस, केरी का रस वह तमारे केरी नो रस नो है वो हमारे को भी अधूरा रहे गया कता में आमरस क्रिश्न को कौन सा रस अधूरा रहे गया थोड़ा सा सुक्ष्म बुद्धी से अमा नानुमगज काम करतू होई तोज मेरा आउश्या कौन सा रस अधूरा रहे गया कैचन राधा प्रेम कैचन मधूरी मा कैचन शूखे तीहों भो ओर ये तीन वांचीत धन ब्रजे नाहाई पूरण की करीबो ना पाईल ओ ओर क्या हुआ सुनिया द्यान से सुनिया जब कृष्ण इस धर्ती पर प्रकट हुए तब कृष्ण ने देखा कि मुझे प्रेम करने वाले बहुत सारे लोग है और उसमें सबसे पहला नंबर तो राधा रानी का है तो मैं राधा का ही नाम लूँ लेकिन इंक्लूट सारे डिवोटी को आप समझ लिजिए गा कृष्ण देखते हैं कि ये राधा मेरे लिए अपना सब को छोड़ कर आ जाती है इतना रिस्क ले लेती है रात दीन उसके मन में किवल शाम सुन्दर को सूख करना प्रसन करना यही काम लाधा तो फिर मैं भी उससे प्रेम करता हूँ अब राधा क्रिष्ण से प्रेम करती है क्रिष्ण राधा से प्रेम करता है क्रिष्ण ने क्या देखा ध्यान से सुनिए गया नानू मगज नानू क्रिष्ण ने क्या देखा कि मैं राधा से प्रेम करता हूँ राधा मुझ से प्रेम करती है लेकिन राधा को मुझसे प्रेम करके जो आनंद मिल रहा है, वो मुझको राधा से प्रेम करने में आनंद नहीं मिल रहा है समझा रहे हैं ये राधा मेरी सेवा करके जो आनद आनद हो रही है ये राधा मेरी सेवा करके जो खुश-खुश हो रही है मैं तो गाटे में रही गया मतब खुश तो ये लोग है कई छन राधा प्रेम ये राधा के प्रेम की ये क्या महिमा है कि यह मेरे प्रेम करके मेरी सेवा करके इतना सुक है क्रिश्ण के मन में हो गया भगवान बनने में घाटा है लोस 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 क्रिश्ण को होने लगा कि मैं भगवान हूं लेकिन वो मेरी सेवा कर रही है मुझे सेवा लेन में आनन्द है एक्जाम्पल दू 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 दे देता हूं ठंडी की मौसम है बहुत अच्छा आज कल तो ये हीटर की व्यवस्ता गीजर की व्यवस्ता एक जमाना हुआ करता था के ठंड में पानी को गरम करने के लिए हम लोग मटके में रखते थे और फिर वो मटका चुले पर चड़ाते थे नीचे आग होती थी मटके में पानी होता था मेरे प्रशन का जवाब देजिए ये जो क्रिया हम कर रहे हैं इसका उद्देश्य क्या है पानी को गरम करना ठीक है मटके में पानी बरा है नीचे आग लगी है क्यूं आग लगाई गई पानी को गरम करना लेकिन देखा गया है कि उद्देश है पानी को गरम करना लेकिन पहले मटका गरम होता है फिर पानी गरम होता है मटका जो है न वो डिवोटी है पानी जो है न वो भगवान है उद्देश्य है पानी गरम करना उद्देश्य है भगवान को प्रसन करना लेकिन सिस्टम कुछ ऐसी है कि उद्देश्य भगवान को प्रसन करना लेकिन हो जाते हैं भक्त प्रसन भगवान बाद में होते हैं कि समझानू जाबा दियो एक और लोकल द्रश्टान देदू होए तम समझाए जिर्श है कार में हम लोग बैठते हैं कार में सफर करते हैं भारत में तो जब कार में बैठते हैं ड्राइवर गाड़ी चलाता है के ग्रिश्म की गर्मी है और कार का मालिक पीछे बैठा है अगर आगे ड्राइवर कार चला है ये और पीछे बैठा उहाए माली कि तो बहुत घर्मी ओ thrilled हुं ए influen sans शुरू करतρε है filt तो ड्राइवर एसी शुरू करता है, ड्राइवर ने एसी शुरू किया किसके लिए, किसके लिए, लेकिन पहले किसको हुआ आएगी, मालिक ने तो परिशेव वाली वाश आवे वाश, मालिक तो लोश मत जाए, बेनिफिट ड्राइवर को हुआ न, ये आपको समझ में आया होगा, तो बेनिफिट ड्राइवर को हुआ, मालिक को तो पीजे, तो कृष्ण ने देखा कि मेरे इतने सारे भक्त, और भक्त शिरोमनी राधा, मुझे प्रेम करती है, उसका प्रेम उसकी सेवा लेने में मुझे उतना सुखने जितना उसको करने में सुख है, तो भगवान बनके गाटा, तो भगवान की बन में चाह geographic हुए, कि मुझे भी वो सुख चाहिए, वो सुख लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, मुझे भी भक्त बनना पड़ेगा, और इसलिए क्रिश्ण भक्त बनकर चैतन महाप्रभु के रूप में प्रकट हुए कई चन राधा प्रेमा और कई चन मधूरीमा और कृष्ण को क्या लोग हुआ जानते हैं कृष्ण की कितनी महिमा मेरे बाके विहारी लाल तो इतना ना करियो श्रियार कृष्ण सजदजकर निकलते हैं के सारे यहां तो गालियों सही बात होती है सेंटेंस में एक गाली नहीं हो तो सेंटेंस कंप्लीट ही नहीं वाना जाता कृष्ण के सखा कहता है के सारे तु लड़का बना है तो इतने लोगों के नाक में दम करके रखा है न गाईयों को ठीक से भोजन करने देता है न ब्रज की लता पताओं को ठीक से चैन से जिने देता है तु लड़का बना है तो इतने लोगों के नाक में दम करके रखा है यदि लड़की बना होता तो कट जाते गला करोडन के लोग गले काट कर मर जाते कृष्ण कृष्ण सुन्दर लेकिन अताई कृष्ण इतने सुन्दर लेकिन कृष्ण नहीं सोचा यार मेरी सुन्दरता का आस्वादन ये लोग कर रहे है मैं तो गाटे में कोई सुनुदर देखो । О कोई सुनुदर है वhouse सुनुदर है पूर की हो या कोई सुनुदर लड़का हो नहीं कि उसको जो देखता है वो आनद लेता गारके सोच तहें यार सुबहस से यह से मंगलार्ती में खड़ा रहे तो लाखों लोग खड़े रहते मेरे सामने मुझे देखने के लिए आम तो क्रिष्ण के जोगे बोता नहीं कि चलो मानलों जोगे ही ले लेकिन वह रहस्त वह सूख तो नहीं है गने अमार मादूर्य निद्यन नवन वहाई परावकोटी के मेरा मादूर्य निद्यन विन हैं और आपन मादूर्य Zarate अरे आपन आरमन का अपने ही मादूर्य से क्रिष्ण का अपना मन हरा जाता है तोứ यह दूसरा पॉइंट पहला पॉइंट को समझ में है ऐर कंडीशन वाला मेंत पहला तो हूँ कि मेरे सेवक जो आनन ले रहे हैं भगवान को नहीं मिल रहा, दूसरा कि मेरा माधूरिय इतना सुन्दर है कि मैं उसका आनन नहीं ले पा रहा हूँ, तो वो आनन लेने के लिए मुझे भक्त बनना पड़ेगा, इसलिए भगवान भक्त बनकर शी चैतन्य महाप्रभु के रूप में आए, और तिसरा कैचन सुखे ताहे भोर। मेरी भक्ती करने में, मुझसे प्रेम करने में, कॉंटेटी में इन डिवोटियों को कितना आनन दा रहा है, उस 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 आनन की feeling क्या है, पहले कॉंटेटी की बात हुई, अब वो feelings की बात हुई, अब कोई रजगूल्ला खा के आया, डाइबीटीस वाला नेत खाली जोवानू तो दर्शनाज करवाना कानके रजगुलू जोवे तया डाइबीटीस टड़ी जथी होई कि खाई तो कही रीते शकर तो फिर पूछा के क्या खाकिया रसगूलूह कैसा था सफेद कलर का था पोचा पोचा बहुत बोचा पूच अपर ते आद अपनी पोचा नों तर्पने माते महरो तो ढोकड़ों ते जया वाता तो लेकिन पोचा पोचा था मीठा था कितना explain करें लेंगे बताइए कि किना explain हो सकता है लेकीन जिसने खाया है और खाकर जिसने अनुभाव किया है वो पुरा-pूरा तो नहीं बता सकता थोड़ा बहुत बोल सकता है तो मेरी भक्ति करके मुझसे प्रेम करके जो सुख जो फिलिंग्स होती है वो कैसी होती होगी कृष्ण को यह जानने की चाहर भुले इसको को जानने के लिए दिवोटी बनना पड़ेगा भक्त बनना पड़ेगां तो भगवान वाइकुंट में बैठकर निरन लिया छोड़ो भगवान बनकर highly sup ah किसी बहुत का हौन लेकर जाना पड़ेगा किसका बाहौलू किसका बाउलू। जो सबसे बड़ा भक्त होगा उसी का भाव लेकर जाओंगा तो बिले मेरा सबसे बड़ा भक्त कौन? श्रिमती राधारानी तब भगवान ने राधा शरीर कृष्ण का और भाव राधा का किसी ने कहां कि ये कल्यूग में आये न तो चोरी करना तो नहीं छोड़े इसकी आदत चोरी करने की तो गई नहीं कल्यूग में आये तो माखन भले न चुराए लेकिन राधा रानी का भाव चुरा लिये तो राधा का भाव लिया इसलिए श्याम वर्ण के क्रिष्ण गौर वर्ण के हो गए गोरांग महाप्रभू श्री चैतन्य महाप्रभू करने के लिए एक चुली यह एक चुली राम अउतार से ही बगवान के माइंड में चल रहा था मैं आपको अंदर की बात बता हुए यह कृष्ण उतार में तो उफाड़ा ज्यादा हो गया इसकी शुरुवत तो राम अउतार से ही गोई थी यह भगवान बनके घाटा है भगवान ने ठान लिया क्या हुआ राम जी जब 14 साल वनवास करके वापस लोटे नहीं फिर एक दिन मा कोशलिया ने अपने हाथों से भोजन बनाया कि जड़ा 14 साल से कंद मुल्क आया है बहुत सुंदर भोजन बनाया मा कोशलिया ने और सब को बुलाया और पिरोसा और भोजन किया अब भी तो मा पूछती है वेटा कैसा लगा ठीक लगा यहां कि एक दिन मा सुमित्रा ने बुलाया मेरे घर पर आओ राम भोजन करने के लिए सुमित्रा ने बहुत सुंदर सुंदर व्यंजन बुलाया राम जी भोजन करने गए बोजन के बाद पूछा कैसा लगा कई कई ने खिलाया ठीक लगा सीता जी ने भोजन बना के खिलाया अब यहां तो सोच समझ के जवाब देना पड़ेगा ना फिर कितना अधीक नमक हो कुछ भी हो तो मैं आमने पुंची न शको रोज सवर जागिन पेलो जगड़ो आता है शूँ खाषो हुआ है काम करने ठंडी चे तो रिंगना नू शाक करने रिंगना लेवा बार जववा बड़ चे तो एक काम कर टमेटना सेव टमेटना नू कर ले इतो आपने तन दिवस पेलाज के अब आप देखिएगा उनको जो बनाना है वही फाइनल होगा है यह माताओ की लीला रोज सुबह शुरू होती है पता नहीं आप के वहां होती है के नहीं है फिर लास्ट में तो वही बनता है के और फिर यदि नमक ज़्यादा पड़ गया न तो क्या कहेंगे बताए यह नई कंपनी का था न इसलिए इसमें शोल्टी पना ज़्यादा था वह नया कंपनी का था इसके लिए कम होगा तो पिछली बार आपने कहा था ज्यादा पड़ गया इसलिए इस बार कुना का नहीं नहीं क्या हूं तारी गाई तो जीवन में दो कुछ कुछ था नहीं सा होता है जहां हार नहीं ठीक होता है कि सीता जी ने भोजन बनाया है पिरोसा कैसा लगा कि सीते ठीक इतना नहीं राम जी को भोजन में आननल प्र जनकपूर से बुलब आया बहुत दीन हो राम जीudड़ जनकपूरी में आये हैं आँ आप सब लोग आओ यहां भोजन करने के लिए और राम अब तो अनमान जी ने का में भी आओंगा सब वानर भालू सब चले जनकपुर और जनकपुर में राम जी की सास सुनईना ने सुंदर भोजन बनाया पीरो साथ और भोजन करने के बाद पूचा भोजन के साल लगा और यहां तो रीश के न ससुराल में थोड़ा आगे पीछे बोल दो तो फिर जगड़ा हो जाए राम जी ने का के ठीक है इतना आनन नहीं आया कि सीता जी ने हाथ पकट लिया मैं पिछले एक महिने से देख रही हूं पूरी दुनिया अपना पूरा प्रयास कर रही है आपको भाव से अच्छा अच्छा व्यंजन अच्छा अच्छा भोजन बना बना कर किलाने की लेकिन आप तुरुप्त नहीं हो रहे हो आप प्रसं समय से दबा हुआ भाव आज राम जी का बाहर आया और सीता को कहा कि सीते आपको खोजते खोजते हम पंपा सरोवर के तट पर गए थे और वहां पर उस भिल निने उस शवरी ने जूठे बेर खिलाये थे उस बेर में जो मुझे सूख और जो आनन्द मिला वह आज तक कही प्रसंग में राम जी ने देखा कि शबरी राम को बेर खिला रही है कि शबरी जी राम को बेर खिला रही है राम जी लक्षमन का तो कुछ और ही है वो तो आप फिर कभी देख लेंगे कि लेकिन राम जी क्या देख रहे हैं कि बेर राम जी खा रहे हैं और आनंद शबरी को आ रहा है कि अब विचार तो करो राम जी गैरी सोच में पड़े गए वो विचरी बूड़ी हो गई भूखी इतने सालों से और वो मुझे खिलाए जा रही है खा में रहा हूं आनंद उसको आ रहा है कि इसका हर्त यह हैं कि मेरी सेवा में कुछ तो है कि मुझे यह बेर खाने में सेवा को लेने में जितना आनंद नहीं है उतना उसको सेवा करने में आनंद आ रहा है उस समय से राम जी ने सोचा कि कहीं तो गड़ बड़ा है ये भगवान बनने में घाटा है समय मिले योग बने तो मैं भी शबरी की तरह भक्त बनकर धर्ती पर आऊंगा स्वयम भक्ती करूंगा और अपनी भक्ती का सूख प्राप्त करूंगा और इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु के रूप में स्वयम भग्वान सी कृष्णी की जाए और महाप्रभु के रूप में आकर क्या किया अनर पीत चरिम चिरात करूंगा तिरन कलो अनन्त युगों से अनन्त अनन्त काल से जो अपनी प्रेम भक्ती का दान नहीं किया था अब तक किवल विनाश, अब तक किवल लोगों को मारा रावन आया मारा, कुम्ब कर्न, हिरन्य कश्पू, हिरन्य आक्ष, कंस, आदी असूरों को मारा लेकिन अब भगवान ने सोचा मारना बड़ी चीज नहीं है सुधारना बड़ी चीज है अब जब कल्यूग में प्रभू आये न तो पापी तापी जीवों को अपने गले लगा कर अपनी प्रेम भक्ती, शुद्ध भक्ती का दान श्री चैतन्य महाप्रभू ने किया हम और आप आज जो भी थोड़ी बहुत भक्ती कर रहा है न वो चैतन्य महाप्रभू की क्रिपा है अकारण करुणा करके गए हैं यह भक्ती सिखा कर गए हैं आपनी आचरित प्रभू जीवेर सिखाए तो ऐसे श्री चैतन्य महाप्रभू इसे युग धर्म का संकिर्तन धर्म कांदोलन किये और अपने आचरण से स्वयम किर्तन किये स्वयम हरिनाम लिये मुकुन्द माधव गुविन्द बो केषव माधव हरि हरि बो नाम हरी का प्राणन प्यारा संत जनों का बरम सहारा संत जनों का बरम सहारा भकत जनों का बरम सहारा नाम की महीमा है यनमों केषव माधव हरि हरि बो केषव माधव हरि हरि बो मुकुन्द माधव गुविन्द बो केषव माधव हरि हरि बो नाम जपो तुम आठो या नाम बिना है नहीं आरा नाम बिना है नगी आरा नाम लिये कछू लगे नमों केषव माधव हरि हरि बो केषव माधव हरि हरि बो मुकुन्द माधव गुविन्द बो केषव माधव हरि हरि बो केषव माधव हरि हरि बो Hare Krishna Hare Krishna इस कल्यूग में कई सारे लोगों के मन में संशय होता है प्रश्न होता है जिग्यासा होती है कि वाई हम जानते हैं कि नाम की महिमा है कल्यूग में नाम लेना चाहिए लेकिन कौन सा नाम लेना चाहिए क्योंकि हरी के हजार नाम Krishna के करोड नाम हम बहुत कन्फ्यूज है इसलिए हमने प्रोग्रामी कैंसल कर दिया हम लोग नाम लेंगे ही ने कौन सा नाम लेना कौन सा नाम उत्तम कल्यूग में कौन सा नाम तब वेदव्यास्मनी कहता है द्वात्रीस अक्षरम मंत्र नाम शोडश कानवितम प्रजपन वैश्नवो नीत्यम रादा कृष्ण स्थलम लबेद बत्ती सक्षर का जिसमें बत्ती सक्षर हो सोलह नाम हो बत्ती सक्षर और सोलह नाम वाले मंत्र का कोई जाब करता है तो राधा कृष्ण स्थलम लबेद वो वैकुंट को प्राप्त कर लेता है वो बत्ती सक्षर का मंत्र कुन सा Hare Krishna Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Nara Ji ने ब्रह्मा जी को पूछा कली संतरन उपनीशद में उपनीशद में नारत ने ब्रह्मा जी को पूछा के पिता जी कल्यूग में रदई की शुद्धी और प्रभू की प्राप्ति के लिए कौनसे मंत्र का जाप करना चाहिए ब्रह्मा जी नारजी को कहते हैं इती शोड शकाम नामन कली कलमशनाशनम न अतपरतरोपाय सर्ववेदेशुद्रश्यते सभी वेदों को देखने के बाद कल्यूग के दोशों को मुप्त करने वाला किवल एक ही मंत्र है और वो है महा मंत्र हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णाद कृष्णा कर South कि हरे क्रिष्णा मुष्णा करीष हाइ भीcidos हरे रामो, हरे रामो हरे रामो, हरे रामो, हरे हरे, प्षिहरी नाम संकिरतन कीने अजीद भाई, ये अजीद भाई, पूरू करवानू मन न था तुम, मन नहीं करना है, आप सब के मन में होता होगा, कि ये कथा समाप्त न होतो अचा है, ये जमान के मन में भी होता होगा, कता समाप्त न होतो अचा है, आपके लाल गुविन दास के भी रदय में होता है, कि ये कता समाप्त न होतो अचा है, लेकिन, हम सब काल के प्रवाह में बंदे हुए हैं, गंगा सती को याद करूं, तो जोत रे जोतामा दिवसो, विती रे गया पानवाई, देखते ही देखते है, साथ दिन बीट गया है, मुझे तो ऐसे हो रहा है कि पहले ही दिन आकर अभी जश्ट देख रहा हूं गया स्विट को, साथ दिन, साथ मिनिट की तरह निकल गया है, किसीने सही कहा है, सच कहा है, कि सूख के दीन जो एन तुरंत बीत जाता है और दूख के दीन युगा इतम निमी शेन एक निमी शकाल भी यूग के समान हो जाता है क्या आनन्द कराया है घगडा परिवार तमें बहु आनन्द कराया है आप सबको आनन्द आया बहुत आनन्द कराया और मैं तो मैं तो इस विश्वास पर हूँ कि यजमान का भाव ही वक्ता को बोलने के लिए प्रवुत करता है बगी हमारे अंदर क्या है हम कौन है भक्तो का भाव ही रिफ्लेक्ट होता है हरी अनन्द हरी कथा अनन्द लिखने वाले लिखते रह गये गाने वाले गाते रह गये लेकिन आज तक इस कथा का कोई अंत नहीं कर पाया कोई नहीं थका परन्तो कथा का सार पूरी रामायन लिखने के बाद गोश्वामी तुलसिदास जी अंत में कहते हैं यह कली कालन साधन दूजा इस कल्यूग में दूसरा और कोई साधन नहीं है एक ही साधन है वो है राम नाम भरी नाम श्रिमत भागवत जिसमें बारह सकंद 335 अध्याय और लगबग 18,000 श्लोक लेकिन भागवत का अंतिम श्लोक्षी सूद गोश्वामी कहता है नाम संकिर्तनम यस्यर सर्व पाप प्राशन कथाय तो अनंत है रगता है प्रभू के चरीत्र का तो कोई अंत नहीं है लेकिन इन कताओं को सुनकर जीवन में करने लाइक जो काम है वो है नाम संकिर्तन वो है हरी नाम आज यह साथ साथ दिन कता सुनने के बाद आपके दिल में थोड़ा भी यदि हो के नहीं है प्रभू ने इतना सुन्दर मनुष्य जीवन दिया पशुओ की तरजिने के लिए कुछ तो करना है आपके मन में कुछ भी करने की इच्चा होना आप हरी नाम जाब कीजिए महा मंत्र का जाब कीजिए यही हमें साथ देगा मृत्यू के समय बाकी इन में से कोई नहीं है आपके साथ कोई नहीं होगा प्रभु का नाम प्रभु का स्मरण यही जीवन का सच्चा साथ है आप लोगों ने बहुत प्रेम दिया मैं कोई ज्ञानी नहीं हूँ मैं कोई पंडित नहीं हूँ आपी की तर आप से भी गया गुजरा एक साधारन आदमी पूर्ण रुप से माया का प्रभाव है भाव का भाव है ठीक से बोलना भी नहीं आता भाशा भी हमरी कोई इतनी शुद्ध कहा है संस्कृर्ट तो दूर दूर तक पल्ले नहीं पढ़ती है आपके प्रेम के कारण ही मैंने साहस किया कगड़ा परिवार का स्नेह मुझे अपना मानते हैं अनेको मुसिबत अनेको कठनाई को जेलते सहन करते हुए आखिर इतना बड़ा भगीरत कारिय इस पूरे परिवार में मिलकर आज संपन्न किया यदि इन साथ दिन की कथा में कोई तुरूटी रह गई हो कोई कमी रह गई हो वही चमड़े की जीव है फिशल जाती है कलियूगी दिमाग है कुछ याद रहता नहीं है लेकिन एक बात तो निश्चित है कि वही कठा के दोरान जितना भी प्रभू का नाम लिया गया वो तो प्यॉर है जहां नाम की बाद आई वो तो प्यॉर है वो तो आप प्यॉर उठा लीजिए गून गून सार को ग्रहन कीजिए और जो दोश है तो आशिरवाद दीजिए प्राटना कीजिए हम सब को आशिरवाद अपनी चत्र चाया में रखने वाले प्राणनात कृष्ण प्रभू अन्यवाद प्रभू अब इस परिवार के वडिल हो लेकिन फिर भी इतने विनंब्र होकर आप सब के साथ और मेरे साथ आपका प्रेम है चंद्री का माता आ नहीं पाई लेकिन यहां तुम्हें उनको देखी रहा हूं अजीद भाई है अन्यवाद पुष्पा बेन है राशेश्वर प्रभू अन्यवाद है परिवार तो साथ में है यह पने इंजिन तो आज में है आपड़े तो रेल गाड़ी ना डबा है सव लाशेश्वर प्रभू अटला हजारो मानसो भागवत कथा सांबलता होई एवी आपड़ी पल्लवी और प्रिय सखी माता जी भगवान ने प्राप्त थया होई इमा कोई संचय न थी इमा कोई संदे न थी जेने कारणे आवा भगीरत कारियत अता है इसमें कोई संदे नहीं है कि निश्चित और मेरी तो श्रद्धा इतनी है कि आप बेव त्यां बेटा-बेटा कथा नों आयोजन करावेश। यह दोनों वहाँ बेटे-बेटे कथा का आयोजन के सब कथा सुनें, गाएं, सेवा करें सो धनेवाद आसे श्रद्धाव। कमलेश भाही, संगीता बेन, मयूर भाही, बिजल बेन, इंदू माता, हंसा माता, पतिधा माता आप सभी भक्तों का बुरी-बुरी धनिवाद हैं, आपके तो संसकार में भागवत हैं, आप तो भागवत के रसीक हैं, बस भागवत का आश्रे रखियें, भरी नाम के आश्रे में रहिए और दिरे-दिरे-दिरे-दिरे गलत संगतियों से दूर रहे, सादों की संगति, भक्तों की संगति से ज्यादा ज्यादा निकट रहें जो गलत आदत हैं, दिरे-दिरे उसे छोड़ने का प्यास करें, और प्रभु भजन, प्रभु प्रेम के और अग्रे से रहे मैं ज्यादा तो क्या कर सकता हूँ, लेकिन हाँ, व्यास पीट पर बैटा हूँ, ये विदव्यास जी की गोद है, यहाँ बैट कर भागवत और भगवान से प्रातना कर सकता हूँ कि आप सब को भगवान अपने शुद्ध भक्ति प्रदान करें आप सब को भगवान अपना प्रेम प्रदान करें और आप सब मेरे लिए प्राथना कीजिए आप हमारे लिए प्राथना कीजिए कि हम भे गुरु महराज मेरे गुरू को गा रहा हूं है वागवत तो अभी का भागवत में टपा ही नहीं पड़ता शिरादा गुमिन गोश्वामी महराज की भागवत नहीं हम तो गूरू को गा रहा है गूरू जिने निकट बैठकर जो पिलाया जो सुनाया जो लाड़ प्यार इसने हदिया और जो भी हम समझ भाए है वही हम बाट रहा है तो फिर भी कुछ तुरूटी रह गई कुछ कमें गलती हो तो आप शमा किजिएगा धन्यवाद पूरे गगड़ा परिवार का इस परिवार के निमंत्रन का मान रखकर जितने भी भक्त आये हैं हमारे लंडन भक्तिदान मैनर से पुरानात प्रभू आये है हमारे नंद किश्वर प्रभू जबर्दस सेवा में लगया है प्रभू आपड़ा मारा दिक्रा फैन जेनों चाहिए क्या नाम है महिंद्र भाई महिंद्र भाई यमना धर्म पत्नी गड़वी भाई और भी आप सभी भक्ता है अब भूरी भूरी धन्यवाद हमारे संगीत मैं तो आधी कता करता हूं आधी तो यह लोग कराते हैं अपने देखा नहीं मैं दीरे दीरे बोलता हूं यह मुझे इतना चड़ाता है मुझे धक्का मारता है फिर मैं आगे बढ़ता हूं तो धन्यवाद यह भी सब भक्त ही है गुरांग प्रभू पंगाल से आया है मैयूर भाई तबला मैं है योगेश भाई मनरदास इनका नाम क्या है शक्ति तबो तो धन्यवाद अब यह सब तो लंडन से यूके से आये न लेकिन यहां भारत में इन सारे भक्तों को बहुत अच्छे से इस कथा को और्गेनाईज और सब मदद किये हेल्प किये हमारे सभी भक्त प्यारे भक्त सेवक हमारे मोहंदास मुंबई से इस कथा की जान कह सकते हैं हमारे अमीत नारायन प्रभू रात दिन मेहनत करता है और उसका एक ही भाव होता है कि कथा हो जिसे सब का लाब होगा यशोमती माता जी अमारे अनंत शक्ती प्रभू और मदूपती प्रभू असिम कृष्ण प्रभू उनकी धर्मपत्नी ये सब ये सब बहुत ये सब दीखते नहीं है लेकिन यही होते हैं जो कथा चलाते है आप सभी भक्त का और फिर इन सब के साथ जुड़ गए चित चोर प्रभो सुर अधर अधर, बन करने का मन नहीं हो रहा है लेकिन कर ही देता हूं किके आज आप लोगों को भी आप सब बेटे रहे हैं हमने जो साथ दिन सुना है ना जिनके सहयोग से हमने यह लाब लिया है तो आज हम इनको क्या दे सकते हैं गगड़ा परिवार को लेकिन आज उनके जो भाव है पांट-दस मिनिट बैठ कर हम सुने और उनका आदर करें तो आईए जैजेकार के साथ इस प्रेम राज्य श्रिधाम व्रिंदावन में दो हजार चोबिस की प्रथम कथा तीन सो नब्य वी कथा का विराम जैजेकार के साथ ग्रंतराज श्रमद भागवतम महपुरान की जै सिक्रिष्ण चंद्र भगवान की सिधश अवतार की जै परम्पुज्य राधा गोविंद गोस्वामी महराज की जगद गुरू शिल प्रभुपाद की जै निताई कवर प्रमानन्दे जै जै शिराधे जै जै शिराधे शिराधे और सबसे महत्तव पुरुण पात्र जो अमको रोज प्रसाद खिलाते थे श्याम सुंदर प्रभुपू उनका भी दन्यवाई Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna so very grateful to His Grace Lal Goen Pahooji for continuously souring this मैं भूल जाता हूं भाव मैं और सबसे बड़ा धनेवाद हम सब यहां बैट कर जितने भी भक्त बैट कर कता इतने सुने सुने लेकिन कितने देड़ मिलियन बोल रहे थे कितना बोल रहे थे हर रोज 15 लाख लोग इस कता को आस्था चैनल और धर्म संदेश चैनल के माध्यम से सुन रहे थे और इसका शरेई जाता है हमारे सुना जाए हमारे रमेश भाई यहां यहां बेटे-बेटे आधा वो गन्ट्रोल कर रहे थे मुझे तो रमेश भाई ने बहुत संदर टेली काष्ट यहां से सब कैप्चर किया और यह सब के सब के पास यह कथा पहुंचाई तो थेंक यू रमेश भाई toi Ray Krishna Harry Krishna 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 Harry Harry Ray Ram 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 Harry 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 Krishna पुरिदय से दनियवाद करते है श्रीमानलाल गोनिपयद जिनों ने पिछले साथ दिन से लगातार हम सबको इस श्रीधाम बृंदावन की धरा में कृष्ण कथा के रसमें डुबोय रखा और भागवान के इस विविद अवतारों की कथा श्रवन कराकर हम सब के भक्ति का पोशन किया तो ऐसे श्रीमानलाल गोई पहुजी जिनों ने आज हमें श्री बुद्ध अवतार और साथी साथ कल की अवतार और बॉनस में हमें श्री नाम को स्विकार करें तो ऐसी यह रसमाई कता हम सब को यहां पर पिछले साथ दिन से श्रवन करने मिली है जिनका श्रुई एक मातर श्रीमान लाल गोई पूजी जाता है तो रिदाई से उनका अभिवादन करते हैं महामंत्र उचारण करते हैं तो रिदाई से प्लीज रे कि वक्रिष्णा रे कृष्णा रे क्रिष्णा रे राम हरे क्रिष्णा राम हरे कृष्णा Haray varying कि इंड आण तट-पश्याद धनिवाद करते हैं हमारे घगडवण परीवार का कि धिन इस संदत्र आयूजन करके हम सब को कि यह रिद्धा में साथ इन व्यवस्ता की इतनी अच्छी और हम सब भागवत कतार श्रवन करते रहें प्रसाद ज्वन आरती के बाद ही शुरूद होने वाला है तो बाहर जाके के वल ठंडी मिलेगी प्रसाद नहीं मिलेगी तो करम इस प्रकार से कि तो निवेदन है सभी वक्तों से कि हम सब यहाँ पर जो भक्तों ने सुन्दर विवस्ता की उनका धन्यवाद करके जाए और उसके प्षाद यहाँ पर कुछ भक्त यहाँ पर आकर अपने भाव को प्रस्तूत करने वाले हैं उनको श्रवन करेंगे देन आफ्टर हम भागवत जी की आरती करेंगे और उसके प्षाद जो भक्त यहाँ पर हरी नाम जब की लिए संकल्प लेना चाहते हैं उन्हें निविदन करेंगे देविल कम और टेक वाव ऑफ चैंटिंग हरे कृष्ण महामंत्र तो महामंत्र उचारन करते हैं उनका भी वादन करते हैं साथी साथ उन्होताओं का भी जो की दूर दूर से यहाँ पर आये हुए हैं यह कथार्शामन किए है और यह सुन्दर लाब प्राप्त किए है ऐसे हमारे शृधा मृंदावन में हमारे गगरापरीवार के दूरा अमंतृत उन वश्नोंगा भी धन्यवाद कि वे भी अपना भॉमुली समय निकाल कर यहां पर उपस्तीत रहे और यह सुन्दर गथार्श फेस्बूक के मादियं से जिनों नियर कता शर्वन के उनके भी हम आभारी है कि आप सब ये कदा स्रवन करके अपने आपको धन्य किया तो थैंकि यू मच और साथ यहां पर हमने शर्वन किया कि भागवत कता शर्वन करने का लाभ है कि हम सब भगवान नाम को स्विकार करें और कुछ संकल्ब करते हुए जाए यहां से, कुछ शीक कर जाए, कुछ अपने जीवन में उतारने का प्रयास करें, जिससे कि यह धाम, यह यात्र हमको बार बार याद आती रहें. तो अब हम निवेदन करते हैं हमारे बीच में उपसित उन वैश्णों को, जो की अपने भाव को प्रस्तूत करना चाते हैं, शिरुवात हमने की थी, जब कथा प्रारम होई थी, तो हमारे इस ग्रेस प्राणात कृष्ण प्रभू से उनके आश्रिवाद लेकर यह कथा प्रा आई खरेये तो निवेदन करेंगे, प्राहणनात कृष्ण प्रफव यहाँ पर स्टेज पर आये, निवेदन एक चैर और 1 मायक यहाँ पर लपर लखें उनके लिए बीच आयों, आये स्वागत करते हैं मामंत्र ले रिखर घृष्ण ओर्ष्ण हरे रिखिश्ण आ कृष् Hare Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare, मामंत्र उचारन करन में कंजुशी नारखे, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare, परम्पुज लोकनाथ स्वाइ माराज के प्रियर्शिय में सेख, His Grace, Prananaad Krishnaya Prabhu, जो की हमारे ये कथाक, मैक चलो, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, हरे राम, हरे राम, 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 हरे, हरे. वसुदे वसुतं देवं, कंसचानूर मर्दनं, देवकी परमा अनंदं, कृष्णं वंदे यगद गुरुं। नमों विष्णु पादाये, कृष्ण प्रस्थाये भूतले, श्री मते भक्ति वेदान्त स्वामी नीति नामिने, नमस्ते सारसुती देवे गोरवानी प्रचारिडे, निर्विशे स सुन्निवादी पस्चात देशतारिडे. ओम अज्ञानति मिरंधस्य ज्ञानजन सलाकया, चक्षूर अन्मिलितम यें, तस्मय श्री गुरुवे नमाह, श्री चैतन्यमनो विष्टम सापितम यें भूतले, स्वयं रूपकदामयं दद्दाधिसा पधांतिकं, हे क्रिष्णा करुणा सिंदो, दीनबंदो जगत्पते, गोपेश गोपिका कांत, राधा कांत, नमस्तुते, तप्त कांचन गोरांगी, राधे विरिंदा विरनेश्वरी, रिष्वानू सुते देवी, प्राणमामी हरी प्रिये, वांचा कल्पतरूब्यस्चा, कृपासंद्यूबवचा, पतितानां पावनभ्यो, वैस्नवेभ्यो, नमो नमा, जै स्टी कृष्णा चैतन्या, प्रभूर नित्यानन्द, स्रिध्वेज गदादर, स्रिवसादिगोर बक्त विंदा, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rām, Hare Rām, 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 Hare, Hare परम्पुज्य डालगोविन प्रभुना चरणम्मा कोटी-कोटी बंदन पुज्य वाडिलो पायोता था बेनो सादद दिवस्ति आपने खुबज आनंद करो जैदेव गोस्वामी रचित दस अवतारों नी कतानों आपने आस्वादन के रूप प्रभुजी ना श्री मुखे दरेक अवतार ना जे मुख्या पोइंट छे अपने ज़ा ओर्विव जोही लेए दस अवतारों मुख्या अवतार हरी नामनी नवकामा बेसी अने कर्णधारम केप्टन ये अपने गुरु ने राखी अने आपने भावसागर पार करवानों चे ये अपने मुख्या अवतार माथी अपने जानवा मडे चे हरी नामनी नवका ने कर्णधारम गुरु कुर्म अवतार आपनी बदी इंद्रियों भगवाननी सेवामा आपने रोकवी जोहे जारे सेंस ग्रेटिफिकेशन अथवा कोई मतिरियल कोई बाबत होई इमा आपनी इंद्रियों ने संकोची लेवी वरा आउतार बगवाननी इच्छा बढ़वान छे नर्सीम आउतार भग्तों माटे वाजसलिये बाव तथा असुरू माटे डेथ परसोनिफाइड एव उपरांत प्रभुजी आपने समझायू के भग्तों ने सुख प्रदान कर भगवान आउतार लिये छे वमन आउतार भग्त करता भग्वान भग्त नी वधरे सेवा करेशे परशोराम आउतार गुरू मातापिता नी आग्नान नू पालन ए सिधान्त नू महत्वा समझावेशे राम आउतार मर्यादानी आवख सक्ता विशे बोधा पेशे श्री बलराम जी कृष्ण लिलाना कृष्ण लिलामा सहाई करेशे अने भग्तों ने भक्ती प्रदान करेशे बुद्ध अवतार जे आपने आजे श्रौन कही रू तो जारे पशवरेनी हिंसा खुप बधी गई हती तियारे बुद्ध भगवान धर्म विरूद प्रचार करें यह अशे हतो अहिंसा परने धर्मनी विरूद प्रचार करें यह बुद्ध भगवान अवतार थे आपने समझी से का अने कल की अवतार जे पाप वदी जाई शे जारे जगद मा त्यारे असुरों नो एके साथे नास्कराव माटे भगवान स्रीक्रिष्ण कल की अवतार तरीके यह आने आगाही थाई शे अजी तो कलियोग नी अवदी 4,32,000 वरस शे जे माती खाली 5,000 वरस गया शे पास थ्या स्री लाल गोईन प्रभू यह कुप सरस्री ते समझाए विए के कथा स्रोण नो खूब महत वाचे मनिष्य जन्म आपणो जे आपने प्राप्त थियो चे एनू मुखे आदे सी चे कर आपने इश्वर नो प्रेम प्राप्त करो त्यार बाद आपने शरीर जरे आपने छोड़वान वर समय आवे तेर आपने गोलो गुरंदावन डाम मा आपने वास मढे तो शी चैतन्य मा प्रभू चैतन्य चरितर बेदन मा लखे छे के नित्या सीद्र कृष्ण प्रेम साध्य कबोनाई श्रोण आदी सूद्ध चीते करिये उदय दरेक जीवना रदय मा कृष्ण प्रेम छे स्थापी तच चे तनके भगवान प्रभूद गीता में गेशे के ममेव अंस जीव लोके जीव भूच सनातन्य आपने भगवान ना अंस तरीके छे आपने भगवान नू प्रेम तो छेज पड़वे एने के विरिद न उदय करो तो चेतनी महा प्रभू सम्झावबेशे श्रोण आदी श्रोण आदी एले भगवान नाम नू संकिर्तन पगवात कथा प्योर डियोरिटी ना मुखे संबड़ूई अने आबदी विदी साधू संग एना थी आपने जे भगवान नू उद्भव ताई छे श्रीमत भगवातम मा एपन वड़न चे जम प्रभू जी सम्झावब के आ कल्यूक दोस नो समुद्र चे कालेर दोस निदी राजन अस्ती एको महान गुण किर्तना देव क्रश्ण स्या मुक्त संग परम रिजेत इतले आपने बहुत स्वराड उपाई श्री चेतने महाप्रभूनी मर्सिती आपने मडेल चे जमा कोई जादनों प्रयास करवाने जरूर नथी सिब्ली आपने संबडवान उचे जम आपने श्रीमत भगवातम मा वाचिये चे के परिक्षित महाराजे खाली भगवातम से मिलू सुग्योगोस्वामी पासे और इमनों मोक्स थेंगियो स्रीला प्रभुपाद इमना तात्परियमा जनावे शे क्या अधियात्मिक जीवन जे चे अधियात्मिक एक्टिविटी ये माया सामेनों एक जादनों वोर चे बहुत डिफिकल चे कान के आपणे बद्ध जीव चे एले आपणे प्रकतिना त्रण गुण नीचे आपणे आविये चे पर बगवान ची क्रिष्णा सोयम के चे बगवत गीता मा के देवी एशा गुण में मम माया दुरत्ते या मामेह इव ईए प्रपद्यंते माया में यह ताम तरंति थी बगवान पोटे घेशे के जे मारिया त्रिकुण माया जी चे ए दुरत्ते या बहुद डिफिकल चे क्रोस करवी पड़ साथे साथे एज स्लोक माँ बगवान उपाई पन बतावे शे मामे ये प्रपध्यन थे मारू जे सरण ले से माया में ताम तरन थी ते ए माया मासी तरी जासे पने बद जीव माठे बगवान अरजून समझावे शे एक्चुली खरखर बगवान आपना माठे में से जापे शे अरजून तो माध्यम चे अरजून अग्नानी नो तो ये तो बगवान नो पाष्रच चे इस शाथे जो है इसले अग्नान नो कोई सवालाज न थी पन जे अर्जुन ने भगोद गीता में आपड़ा माठे चे तो अंतमा बगवान अर्जुन ने केछे के इती गुह तमां भुह शुनू में परमम वचा इस्टो असी में ध्रणम इती ततो वक्ष्या में तेही तम बगवान ने अर्जुन प्रतिये केटलो भाव चे यास लोग में आपड़े समझी सके शे कि बगवान ने अर्जुन बहु प्रिया चे अने अर्जुन ना हीत माटे बगवान टोपमोस्ट वात करे शे इती गुह तमां गुह तम भुह तम भुह तम बुया अगल पन वात थाईगेल चे आज वात बगवद गीता मां पच्छी बगवान अर्जुन ने प्रीच करें चे मनमना भव मत बगतो मध्या जी माम नमस कुरू माम वेशे सी सत्यमते प्रती जाने प्रियोवसी में सर्वदर्मान परिदज्य मामेकम सरणम रज़ अहम तौाम सर्वपापे ब्यो मुक्सिया मी मा सुचा अब आ स्लोक मा भगवान सिंपल आपड़े भी बहु सरण स्लोक शे आपड़े समझी सके है मन मना तारू मन मने आप मन मना भव मद भक्त मारो भक्त बन मध्या जी मारो पुजन कर माम नमस कुरू मने नमस कार कर जो तो आप्रमने करिश तो यू इस सर्टनली कम तू बी स्रीला प्रभुपाजी एक सन्यास इनिसियेशन आपेल अमुग वर्ष पेला त्यारे एक सवल पुछों आवेलो स्रीला प्रभुपाजी ने प्रभभबाजी आप आज नवसनिय स्वी हो छे नोस में सो मेंहें से जा पूछो तयार rapping प्रभबाजी आश लोक कोट करें有人 मन मना अभाव मन्दबक्तों, मध्याजी माम नवस करू, माम एव एस्टेसी सत्यमते प्रती जाने प्रिविवरसी में. आज स्लोकनों आपने आश्रों लेले, तो आपने जीवन दन्य थाई जाई. आपने नानी मोटी मुश्केली तो आवा निच्छे, रहा कोई जे बगवान पोते चर्टिफाई करे चे बगवद गीतामा, दुखालेयम अशास्वताम, आयक दुखालेये चे, अन्य दुखमा भी आपने रेवात तयार होए, तो पड़न रही सके, कानकी अशास्वत चे, अ आपदू ध्यानमा, आपदू आपड़े क्यारे रेलाइज़ेशन आवे, जरे आपड़े प्रभुजी जनाईवी प्रमाने भगवद, भगवद कथा संबढ़िये, भगवान नू नाम लिये, आपड़ेज बस्तू आपड़ी पासे छे, आन्य कल्यूग मा, जिम प्रभु अन्तमा, श्री गोविंजी, मुल्जी, गगड़ा परिवार वती, सर्व स्वता जन स्थानिक अन्य विदेशों मा, इंटरनेट द्वारा स्रोवन करेल सर्व भग्तों कुपखुव अभार मानने चे, आ कथान में आईज़न करवामा, श्री पंचतवत्व प्रभु, श्री अमिद नारायन प्रभु, मोवन प्रभु, तेमाज डिलिश्यस प्रसादम माटे, श्री सुन्दर, स्याम सुन्दर प्रभु, तथा आस्था टीवी टीम, गोविंजी टीवी टीम, अन्य बज़न मंड़ी नो हार दीग अभार माने चे, कथा दर्भियान कोई पन तुर्टी रह गई होई तो क्षमा याज ना, परमपुजी लाल गोविंद रभु नो खुब-खुब आ भार, के अटला विस्तार थी या दस अवतारों नी कथा आपने समझाई भी, अने साथे साथे रमायन नों भी आपने लाप बीड़ों, नामकता संबड़ों नो, अने दरहकृते आपने सलब भासा मा झाल सरज़ीते समझाई हो, तो आपनो खुब-खुब आभार प्रभुजी, आमे लेरे गेटफुब. अंतमा आप सर्वनो फरी अभार अन्य उम्हार शब्दों निविरा मापू शिल प्रभुपाद की पोईत्र विंदावं दाम की निताय गोर प्रेमान दे अरे अरे पूर परेख सिर्जाने क्रेश्ण परेख संचित मैं वनन्ग यह ऑर साथी साथ अपने उतने ही अद्भूद और शुन्दर भाव को हम्जब का बीच में रखा इसको हमस्ब निया परश्मट यह बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी उसके पश्याद अपने निवेदन करना चाहता हूं हमारे प्राण बंधु प्रभु जोकी लंदन मैनर मंदीर से स्थीत है और बहुत ही सुन्दर अनेको वर्सों से वहाँ पर सेवा में जुड़े हुए है हमारे प्राण बंधु प् अuresण खाय कर्ष्णा करिष्णा करिष्णा हरे हरे राम हरे रम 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 kidding नमाहूम विष्णिपदाया कृष्णा प्रस्थाया भूतले श्रीमती बक्ती विदांतस स्वामे निति नामने नमस्ते सरस्वती देवी गौरवानी पुचारने निर्वसे सहशुन्यवारी पस्चचा देशतारने पंचा कलपत रुबस्चा क्रिपा सिंद भईवचा पतितानम बावने ब्योग वैष्णवे ब्योग नमून महा आप लोग को मुझे थोड़ा सा शमा करना मेरी हिंदी वो खिच्डी जैसा है कची खिच्डी सो थोड़ा शमा करना सब प्रत्रम मुझे खुब धन्यवाद देना है अंतराश्त्रिय कृष्ण भावनामृत संग का संस्ताफिक चारिया शिलप्रवपाद को जिसकी करुणा से हम सब यहां विंदावन धा में हैं शिलप्रवपाद ने उनका सारा जीवन दिया कि दुनिया का कृष्ण भक्ति मिले और यह संसार सागर से मुक्त हो जाए हमारा पूरा दिल से धन्यवाद गुविन जी मुल जी गगरा परिवार को जिसने पूरा प्रेम भाव से इतनी मैनत और ध्यान से यह कथा का आयोजन किया वक्तो वक्त वगेरा तो कथा होनी शक्ति हमारा कोटी कोटी प्रणाम बहुत धन्यवाद पुझे लाल गुविन प्रभू से जिसने यह साथ दिन में उनकी मधूर वानी से हमने यह भागवत कथा सनाई वक्त जनों यह भागवत का आयोजन का विराम हो गया मेरे मन में प्रश्ण यह है कल क्या होगा हम सब वापस चले जाएंगे हमारा स्तान पर फिर क्या होगा सो मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट यही है हमने सुना कि पत्येक जीव ब्रह्मा से यह कि वो छोटी कीडी से तक यह जीव सब जीव की एक ही इच्छा है वो है सुख सारा जीवन मेनत करता है सुख परप्त करने के लिए और दुख को दूर करने के लिए पगवान केता है यह जगत यह संसार है दुखलायम अशाशुतम यहां यहां सुख नहीं है लेकिन हम मानते नहीं छोटा सा एक्जामपल है जैसे डेजर्ट हिंदी में डेजर्ट क्या कहते है डेजर्ट रॉन रॉन ओके डेजर्ट जैसे डेजर्ट में पानी नहीं है आपको जितनी प्यास लगी है डेजर्ट में पानी नहीं है सिरफ वो मिराश है इलूजन है कि आगे पानी है जैसे डेजर्ट में पानी नहीं है जैसे कोवा में वो कोवा ने कहते हैं वेल जिस well dry है इसमें पानी नहीं है तो ये well में आप सोने की बाल्टी डालो या के चांदे की बाल्टी डालो या के प्लाश्टिक की बाल्टी डालो पानी नहीं है तो पानी नहीं है इसलिए भगवान ऐसे ही समझाते है कि ये संसार में सुख नहीं है मुझे याद आता है बॉली वुड का एक छोटा पुराना संगित पुराना मैं भी पुराना हूँ मुझे ये दुनिया ये मेह फिल मेरी काम की नहीं मेरी काम की नहीं ये दुनिया ये मेह फिल मेरे काम की नहीं मेरे काम किसको सुना मुहार दिल बेकरार का बुझता हुआ चराग हो अपने मजार का हे काश बूल जाओं मगर भूलता नहीं किस दून से उठा था जनादा बहार का ये दुनिया ये महतिल मेरे का तुमार के उजोई ने तुमें शोखिन चो तुमार कारण में गाया नहीं मनें कि इसको नबो मोटा इविन बेठा जाए उन तो कंट्रोल मारी हो मनें कि आपको करें कि मोटा महत्मा जाए तुमार के गए उत नहीं प्रभू जी दूरात महचू हूं तो साव ना ना दूरात महचू पर यही सही बात है जीव के लिए यह बहुतिक सागर कोई काम की नहीं केवल कैसे भगवान को प्राफ्त करो सुख चाहे तो हमको आदियात्मिक माग देना परेगा ग्यान द्वारा मैं कौन हूं भगवान कौन है वो मेरे संबन्द उनकी साथ क्या है वक्ति माग का श्रण देना परेगा समय बीतर जा रहा है लेकिन हम सब सिवा कब करेंगे लोगों कहते हैं अभी नहीं कल करेंगे परसो करेंगे किसी को पता कल हो ना हो गुजरात में कल हो ना हो गुजराती में वो एक छोटो भजन छे ना आतो गुजराती में संतो गाई छे मौंगो मनुष्य दे फरी फरी ने नहीं मले वारम बार तो बाई तू बजी लेने की रदा तो बाई तू बजी लेने की रदा आमूल्य मानव शरी वारम वार नहीं मले तो बाई साब आपका करतविया का पालन करकर संसार से मुक्त हो जाओ चाना के अपंदित केहते हैं आई सच न जो पी न लभाय शन अकोट भी सारा दुनिया का पैसे सोना हीरा चांदी आपकी पास हो लेकिन एक चीज नहीं खरीद सकेंगे वो है समय टाइम पांच सो साल पहले श्री कृष्ण बगवान लाल गोविन ने भी बताया श्री चेटना महा प्रभू का रूप से प्रगर हुआ था एक सरल रस्ता देने के लिए जिससे हम ये माया संसार में से मुक्त हो जाए एने चेया सोरी माया मासिर वार लागी हरी नाम माहा मंत्र ला में ये ये आशॉरी लाया हूँ कि जीव के बहुत असान से जाते सम्सार से मुक्त मिलिजा एने में कली का कलमाश बड़ा प्रोध मो लोग अविमान हरिनाम द्वारा ये कली का रोग मिट जाएंगा और सुध और रिदेई सुध मन और रिदेई से हम सभी बगवान का दाम प्राप्त करेंगे चैताना महाप्रव केते हैं मनुष्ण जीवन है त्रिन प्रकार से रहना पेली चीज जीव दोया सारे जीव पर दया रखो दया करो किसी का बुरा नमत करो दुर्योदन जैसे मत बनो नाम रूची भगवां का नाम लो हरे कृष्णा नाम जब करो भागवत ग्रंत पडो शिल प्रवपाद ने कितनी ग्रंत दी तो हरोस पड़ो यह ज्यान द्वारा हमारी भक्तीर स्तिर होगी और हमको डिव्यक शक्ति मिलेगी और तीसरा क्या है वैश्णव सेवा मंदिर में जाओ सादू का संगती करो वो कर लो जाडू बाला जो भी सेवा मिले वो ही कर लो में सेवा दो वो जाओ केतन करो बातरूम क्लीनिंग है वो भी करो क्यों सेवा है याद रखिये सेवा है प्रेम की पाशा यह साथ दिन मुझे बहुत आनन्द आया अब सब की संगती में आप सब आप सब तो बहुत ज्यान और महान भक्त हो मेरी आशा है कि आप सब ये छोटा कीरी जैसा जीव है को अशिरवाद दिये कि में भी मेरी भक्ती में आगे बरू शी बिंदा मवन किदाम की जाए शी कृष्णबारा मंदिर की जाए शीवन लाल गविन प्रभू की ज गोविण कि मुदी णडेप्र वोकी जैओ रूपाध की जाए DopE pram nhi यह आभी इस वक्त फिल हाल में वो श॥ी पूरबं द शृतर इनो उन्की देखरेक के अंतरगत वहां पर बहुत संदर इसक्वन अंदिर बन रहे हैं तो के प्रेजिदेंट है और साथी साथ पुरुमें में वे इसकॉन मिरारोड के प्रेजिदेंट भी रहे चुके है और उन्हें अभाई चरन मूवी देखिये हैं उन्में भी बहुत सुंदर उनका रूल रहा है तो ऐसे श्रीनन्द किश्वर प्रभू उन्हें हम निवेदन करते हैं और मामत के द्वारा उनका अभिवादन करते हैं स्वागत करते हैं उनको माइक देना चाहेंगे Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 आलो का मने केच हिंदी मा बोलवानू मारू हिंदी एटलो पावरफुल जे कोई समझे नहीं मेरा हिंदी बोत घर बड़े इसके स्या प्राना बंदू से घर बड़े anyway I'll try okay बेभागमा वात करीश एक भागमारी पासर बेटर्स और एक भागमारी सामे बेटर्स repeat after me तद विदी प्राणी पातेन परिप्रश्न सेवया उपदक्षेंत ज्यानम उपदेश्यत ज्यानम ज्यानिनम तत्वदर्शिन okay तो आमा वह फाइन वर्ष थे भगवान अर्जुन ने भागवद गीता तो सम्झावी दियाची तुमर कथा करने नहीं आवी जाओ हाँ एक मिन तमें बोला देने अटले भगवान सुक्य अर्जुने सम्झावी दिद बदू आखी भागवद गीता ग्नान योग कर्म योग बदू सम्झावी दिद चता वच्मा एम केम कहिए के तद विती प्राणी पाते ना तने गुरुनी आवश्यक्ता आश्पकर से अटले यहां आपडे गुरु माराजना आवे तो आपडे कही सम्झावी नती दाकला तरीक आलोका ओपरेशन करवा जाईचे तो एनी बाजुमा ओलो सर्जन तो होयाच्छे एन आको ट्रेणिं आपी ने आगड़ावे जाए एव इतना आ लाल गोविन प्रभु आपड़ा इन सवती नाना आता ने त्यार्थी मने ना दर्शन त्याता साव नानो अन्ने धन्याचे लोकाहित प्रभुने माताजी के अवा जीवनो जनम दितो छे खालेकर आजी वाने निकड़े से केब के मेज जोयोलौशे ना आने हाव नानो एव रूपाड़ौँ अनने मारी पासे उन तो बदू जीशे केई दो आजे मारी पासे एक जान आई वाता केब को अनो प्रेसिड्ट हातो तो भाई येने कि दु के तामें वात कर जो ने बे मेरे ब्रह्मचारी बन्यों यह मनने खवर घुझ अने ब्रह्मचारी बन्यों जोरे आप लोग बोलेंगे दो मिनिट, सब बज़ श्टडिया में जाओने क्या इभी बना मना कि ये बे मिनिट, हुम बेकलाग लेए लो पची एमना गुरु महाराज मने एक दी महिला था, आपने रासमंडल ने घरे जम्मागिया था अमार अमरा गुरु भाई रासमंडल प्रफु तो एनी करे आमे जम्मागिया थारे मने महाराज एक वी वात कही दी मने के ननकिशोर आमे पाचावता था मंदिरे के तु लाल गोईन प्रफु नु ध्यान राग जी के ये प्रवचन आपे अवे मनेम थे का आन आणोच अवडो और प्रवचन आपसे वहां बदा महाराथी बेटा था कमलोचन प्रफु ने तला बदा वनमाली अवे सन्यासित थे गया मोटा मोटा प्रवचन करवा माटे पन महाराज जारे किदूनों सम्झी क्यों कि महाराज सूक वामागे अच अ ना हाच छे अना उपर बहु पिलाथीच आपड़ा जेतला भी अता ना गुजरती वैष्णाव मेरा रोड मा एमना बहुवच सरस हवे आ वानी में जोही तमें जोही इजेविदन अली गूरु अला रामायन नीजारे भग्वान अला नाम लेता था ता त्यारे मेन जोही क जोही छे में अटला वरस्तिया प्रेक्टिस के री पन आ लाइन मने याद अदनत रहती किटली भार भागवतम खोई ली हाची वाद छे जी जी वाद कारो पन गुरुमा आम जेली तमें गुरु मारत नी वला पावर अवितना अलो कुंडल कृष्णा प्रभू पची आमन गुरुबाई भीजो जे इंग्लिश माचे अमेंद्र प्रभु तमें ट्राइकर जो जारे भी यूत्ूब में जाओन इंग्लिश माँ तम्छ इट इस फ्लोईंग अटले महाराद नी अस्तिम करिपाचे आपने गुरुना चरन माँ ट्राइकर ये तमें लोकनात महाराद अमें व्रजमंदल मां जाता था आखी रात किर्टन आखी रात पेटी लई अने उज आमावी जमावी दिये एवितना में तमारों परिवार ने में जोयो तमारे परिवार उपर एक स्लोक छे अवे आज देन आगडवदी आपड़े इमां सुखे चेक बहुना नाम जन्मना म आंते ज्नमन प्रवर्तते वासुदेव सर्वमेथी सहमात्मा सोद्रुल्भ केटला जन्म और मरन पचि आंते आपड़े गणान आवेचे खे वासुदेव इती चे सहमात्मा दुल्लभ नातिए शोद्रुल्लभ वेरी रेर तमेलों का जिया आखु पुटुम भेग अबने एको नंध मटने ता तू के चालों रशिक बाई बनेगो के अजित बाई बनेगेओ। ना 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 आखको कुट्ओम इतला मटे बेगूती हुँँछ के उपरती सिगनल आएवुछी जरूर तमारा कुटुम ना अगड मा को एव रिशिमुनी हासे तरही अटलू लालगोईन प्रफु में केटली सब्ता मा गयोची हुँ एम नहीं संबता चाली सवरस मा केटली सब्ता मा गयोचु मुट्टा मुट्टा ना अका एंडियमा हुँ आजे तमारी सामने वरंदाव प्रफुम ना की दूए तो निकडी जात बुलाई जात पनानो मने मेशेज आए वो मने के तू वरंदावन आवी जा बस टिकेटलेने तू वरंदावन आव उपची आपने जोसु बदू आलोलियो आपने आवी गया अने मुंकेटला भाग्या शाडिए और आमने सामभड अने मने बहुत जिता आती लालगोईन लास्टाइम जारे मायापूर्मा तामे बदा तरह मने यतलु थाई क्या मायापूर्मा थे और ने बने थाईने तो नाना चोक्रती में जोयो थे एक भात करूण दूने एमें बोरी वली मां भागवत सपता कै दिती कै दो और भॉरियली मां भागवत सपता कԵश्टा का दो कर्न योल सब जा क्न वोना पतो निम्स के दो तो है तो जोए नहीं, तो आ भाईने बन्ना विल्ली दो, कन्य हो, एक कोलेज मा प्रोग्राम हते है तो कोई ना मले तो आने पकेड ले आवे, किमके रूपड़ बूर्यू, वासिन वासिने करी ने आपड़ कन्य हालतो तो आनि घंजी लिला चिए हा पर मने सवति वदारे इतली वार संग में मली है अटले अमें बदा आ छे केनिया वार लाल गोईन प्रभूब अम्मार बदा छे या एकज गुरु पाकू अटले मेहें ने बदाने भात केईरी थोड़ी गणी के नेक्स्ट आपने भेगा थावो है तो एक जगिया कऊ कऊ बोली दो बदा रेडी थ अहरी जाएक अवा माते मसा ही मारा कित लाय ना ओँरम मसा इमारा बोलो को दो नेक जो बें दो करो ऩा मसा मामारा धुम केक राटेल zar गाइं- तो आ हमव यह अहिए थेर हम नेकलम महा जानी पानी स्टने अ किके रच जग्रट है एमा री रीट किकरोग हासि यःमा 창ी च्छ वो इस लायन, और जो आपने सब्ता नी सामबढ़िये, तोला लायन नो तो उधार थावानो छेके ने, याजु बजुम्मत छे बदा, अठले आपने आनी पासे डेट लही लेशु, कि आवता वर्से, और तमें लोका नायरोबिवारा, तमें रिसर्च करो अमंटो, मां जही सो मानस अवरेज राकी आपने, प्राणा बंदू प्रफुम्म, सो मानस आपने थाई के नहीं, अंडेड, ना थाई, वतारे थाई, जेटला थाई, आपने के लिए रिसर्च करो ता मेलोका, कमलेशनें, बदाने कऊच, वाजेने थोड़ू, फाइंड आउट करे, अरले थ प्रफुम्म, सो मारे के वुतु, पन बधा कुटूम ने खुब-खुब आभार, धनियवाद, अने हुँ आना थी केतलो प्रसं थाऊ, आपड़ू इसकोन, बावी स्थारिक जारे वाद करता ता अयोध्या नी, अवा टाने देली मा, आपड़े अखंड प्रशाद आपिय प्रफंदर मा, 22 थारिके अमे वोटू हरिदाम काड़ू, और जेटला आउसे बधाना मे प्रशादी जामाड़ू, और ये प्रशाद थाने तमारा परिवार तरफ थिच्छे, लिए। ये अल्रीडी आमे बूकिंग करिली दुछे, अटले आपने खुब-कुब-कुब-क प्रफंदर माने, लालगोईन प्रफुर्ण, उन तमने एकच कव पच्छी विराम आपने आगडवादी, आतमे बहु याद रग जो, हूं माया पुर्मा जारे रेतो तो, तो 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 आमे प्रशाद लेवा जाए ने तो आमे नोर्मली बाद करिये बदा, तो एक डिवोट प्रफुरी किती, जी मने रिलेट कर दो आपने पावर, इसको नो पावर और अने पावर ओ भागवद गीता, तो एने मने के तो हूं पब मा तो बार मा, पब मा बेठो बेठो बेठो, एके के हूं तो पीतो तो अने और राइट हा तो एके, पन अला हूं अमोग ड्रिंस थ और बाइट हूं साहँ आपने राइट हाई तो यह वाहिए वावद अने तो पेवावावरान हूं, ख़आ तो यह वाहिए तो अनी सिस्ट्म तो छे, अमेरिकन स्ट्राइल टी के ओलकाए पग पकैडरा, बेजा थाथ पकैडरा, और वन, टू, तू, त्री करी नह पारे फ भागवद गीता थी हाँ Spanish भागवद गीता थी तक्यों बंदी नाकी राता थी अने जरे भागवद गीता खोईली त्यारे ने आख पांती आशु आशु आवेगिया पेली आर राधाकृष्टान फोटो जो यो पचे ने जो यो के नियरिस्ट सेंटर क्या चे तो नियरिस्ट सेंटर इने जो पेली वार इनी लाइफ मा एने पूरी पकोड़ा भजिया अने उबद खादू एनो ट्रांस्फोर्मेशन जो पचे ओला काने लाइगिया शेविंग बिविंग कराईवू एने नवी लाइफ आईपी इचोकरा ये अक्कि व्रजमंडल के लिए गॉर्धन परिक्रमा के लिए वरंदावन परिक्रमा के लिए अने ये डिवोटी मने महया पूर्मा बिवूता तम मेजोई लिए बूलो हरी बलतो बո्लो हा तो वांधोन ने एक दाषी दाषी दाज मिन के आपने पस्ताकात नती अटलीबदी वराइट बनाइवी तया तो आमये फोई जारे हुआ भक्ति विदान में नर्मा जोईन थावा गियो तो मने एक दिवस तमल कृष्णा माराज तमल कृष्णा माराज मेंस शिला प्रभुपादना राइटन और वेरी तफ और वेरी डिफिल अप्रान बंदू बेटा जने इनजेवा तमल कृष्णा माराज एक दी हुँने मारी वाइफ मारी वाइफ तो परज्य सोनी नीजिक अपदे तम अनो तमारो जम्माई थाओ याद कर आओ याद कर आओ पड़े नालोगन पच्छी अमने बेने किदू दो अनो रखेड आओ याद कर आओ पाक आओ लिए अजित नाट्विक पाक अस्पितल तो ने एक दीवस केड़ी दू अमने बेने की दू किता में जाओ बंबे तो में कुदा आउची तानों बोंबे के विद ना बदू जाओ करू अठले हूज हम निचे उते हरो निस अब्रस तमल कि समाज वस्ते इंद लाइब मेंबर से पजो निचे उते हरो ने तो मने शुती धर्म मेला तो इनी बाजु मां कौशिक था अन्ने थोड़ियो आर पच करता था तो तो निचे उते हुच हे उते हूच करू अले शुती तो बोले नहीं हम हां के जावब ना ती आपता आ कोशिक सुक था मने खबा ज़्यों तारोया सुक आम शीके तू तू वह योजा में कुदा था आना काही ठेकाना था मने काडी मेले से यहाथी विदाव पन एक वस्तु यह यह थे ही, मारी बाजुमा अजीत उपोतो, अवे ने याद छे के नहीं कबने, ने मेमरी के वी काम करें चाहिए, पन अजीत मारी बाजुमा उपोतो, मने के नंकिशर तु जाहा, और काई भी थासे ने, तो हूं तने पाचो बोलावी लिस, यू उँँट फिल, देट सेकुरिटी मने जी फिल थियो, जी मने अचलू आम कमफोर टाइप हू, पच्छी अलोकाय ना अशुरा थी, मने केमोफ्लेज थे गियो, बिलिव मे, इन पच्छी तो पांच वरस मुंबई मा काईडा, मेरा रोड नू मंदिर मा सेवा काईड़ी, अजे चैतन्य महाप्रभूनी लिला केता था, जननिवास प्रभूनी अवी कृपा था मारा था, के उँँ ड्रेसिं करता था, चैतन्य महाप्रभू पंच तत्व मा साथ वरस, साथ वरस मायपुर्णी बारे एदनता निकाड़ा, अवी भगवानी लिला था, अजे बिला था, अजे ते मने कि तू काई भी थासे ने, तो हूं तने पाच्छो बोलाई भी तू जा, इस इस अफेक्ट, अजे तो हूं सत बोलो जा वरंदावन माँ, अजे अवीतना थाई चे, जारे कोख आपड़ी साथे, आम लिये चे, और बदा सीरियस थाई जाओ, बहुँ सीरियस थाई जाओ, आजे तो मारी सामे प्रोजेक्ट आवी गयो चे, आपने इसकों जी भी सी थे थू, पोर बंदार मां मंदिर बांता हूं, पांच वरस्तों वी बिल गो, और आने तो जो, अटली बदी भागवत सब्ता करी, I can't believe, यहाई एँ, आजी मनि आचाओ, व्याज के अच्र चर्क मारी चे कुरव्य पेड़ बदी बदी हूँ, जाओँ ने बदाने केना है, आजाओँ जाओए, बदाने। भी तमें डेट उपजो मने, बढाने नेक्स्ट रीट, यह नेक्स्त य Pra Canada, करई लिए था यू अ क्या गया मने देखा था नथी बू लाइट अ हालो हालो यह मने किज़ था था बो थाइग ईव इवने काड़ा ने वाद करछे मनेटली कुष्षी था कि में अध्र पाइन बदा यहां मल्या फ्रेन तरिके, okay, बोलो, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Hare, please forgive me, my Hindi is so powerful, Hare Hare Hare, that not everybody can understand, Hare Hare Krishna, His Grace, Nandakishwar Prabhuji ka, बहुत सुन्दर प्रभुजी ने, कथा का अनुवधन साधी साथ प्रभुजी की और अपनी अन्याईशी कुछ बाते बताई प्रेणात्मक, जिस से कि हम सब, एक बाते हैंगे, आपने का एक लास्ट बात कर दो, आपनी पन्नाचे ने, तो अमेक बार मुंबाई थी वाह जाता था, आपने कलकता जाता था, प्लाइट मा, तो आखी फ्लाइट मा, अटी तरन कला किनी, वोटेव दा फ्लाइट, तो मने पन्ना साथी इंट्रडूक्शन थी वात कर आमीड़ा, शीकेप तों तो कि अंजोकिंग, कि मने डोड बेकला क्या वईगी, खबरना पएड़ी, पन् स्पिरिच्वाली मने खबर पड़ी के, शीज नोट अ और्डनरी सौल, मने यहलो पिंपॉइंट कि, हमनाच, हमनाच, हमनाच अमे गिता जेंती अती ने, गिता जेंती एना नामनी इतली बदी स्कूल मा भागवद गीता गई, जस्ट ओल अफ सदन, अठले केवान भावतेंच, जीवनी पाचर केविद ना थाइच, तमार कुटूम काई, और्डनरी कुटूम नथी, तमे हुँँए लखेन आपो तमने, पन अ आरियो, अजी ताहिए बेसाडी दियो, अचले किर्टन करो मन से, और मादूई ने थाए दिकरी, मादूई, वोट अट्रांसेड़िटल बईस, आको घरच करिष्णा कॉंसेश्ट पुटूम आको एविद आज, पाड़ो ताड़ी तो पाड़ो में हुटमने के हर्चोट थाईजे, ओके नाव इसे टोके अभी देदो, चले जाओं, एफ हलो, हलो है, खरीक्रिश्टन, ह्रेक्रिश्टन, खरीक्रिश्टन, हरे, राम, हरे, राम, हरे, राम, हरे, खोरीक्रिश्टन कृष्ट पुटू में भाट इस ग् onwards . ​we'll all make sure that we will not take much of time, so that you know we can wrap it up quickly because this kibad aarti karni है और कोई सारे बक्ते है उनको माला भी जब करनी है संकल्ब करना है तो विल टेक मिन प्रदीब भाई प्लीज अलो मावंतर थे मुझे स्वागत करिया है रे कर्ष्णा हुष्णा कर्ष्णा कर्ष्णा हुष्णा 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 कर्ष्णा हुष्णा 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 गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरु देवो महेश्वरा, गुरु साक्षाथ, परब्रह्मा, तस्माइट्री, गुरु वेह नमा। आजे खुब साध्दिवसुदी आपने उच्षा थी, जे मैना, एवाश्री, लाल गोविद प्रपुने, मारा रदैती, सास्टांग, दन्वत प्रणाम, तेमाज, जेना थी आकुटुम यगन थियो, जे ग्नान गंगा माजे बद्दा नाया, एवाश्री, हमारा जेस भराता, प्रानजीवन भाई, अजीद भाई, कमलेर भाई, मयूर भाई, बाभियो, बहेनो, आप बदानों खुब-खुब रदै थी उँ, प्रणाम करूँचु, अने जे नाना चे बत्री जाओ, ये बद कदा ये उँ लाग से, बदाए बहु लाल गोईन जी है, पन बहु शराना के री बदाए, सराना के री गगडा परिवार नहीं, तो गगडा परिवार कौन, इस जराक आपने समझ वो पड़े, गगडा परिवार, एमने मा न थी आई ईwright दो, एमाथी जे पुत्रसे, ते μια कड़ी बदी वजने, ते मकर्द वजने मखर्द वजने, मयुण दो, मयुद दना, घकर्द वजने, घकर्द वजने, घकर्द वजने, घक्लआ, अले Schweiz उबहारे, रूद्र आफंजीए बने जाहाँँँँँँँदा,husद एनु एक भुगोड़नी अदर इत्यासनी अंदर एक लाइन आउती कि जावे जेको नर गयो नावे मंदिर माई आवे जो मंदिर महीं तो परिया परिया खाई जावा जाए अटले हाट पे दिनू तारी नाखे और इपछी एनू कांचे पईशो मारो परमेश्वन ने बहीरी मारो गुरू छाया चोकर असाली ग्राम सेवा कोनी करू पच्छी अने बीजु काई देखा ने इंट बिन काई मेरी अला एनी जे एनू प्रभाव एना जीवन नी अंडर प्राधान या भोग नू धाई यू भाव एना माथी निकड़ी जाए और इजे लक्ष्मी एना मल्या पच्छी जो इभाव नू प्रदारपन थाए तो इपरिया परिया खाई एना काई मागू न पड़े परिश्टिती हूँ थाए कि अपड़े छेहले हो दी मुकी शकता नती है मुकी शकता नती के मुकी सकता नती cám कई यह स्विच पड़ी जाहे खबरज नथी अले एनी अंदर आपड़े हरी नाम किर्तन बहु शरस्किदू अले एनी अंदर आपड़े मही रेवानू छे अने आपड़ानो आत्मा उधेर वो आत्मा बहु साधिये अपड़ेज आपड़ो उधार गरवानू छे कोई एमनेम नथी थावानू आपड़े प्रेत्न करों प्रेत्ने नहीं सिद्धेंती कार्यानी नहीं मनो रथे ही मनो रथे थी खाली मनमा वाद करवी ने काही नत थावानू आपड़ेज प्रेत्न करों पड़े ना आपड़ेज आपड़ो उधार करों पड़े तोज जीवन उधार थ अने सरस्मा सरस् आज मारू रदै पुलकित इतला माटे छे के भागवच्छ ने एक दम कोमर पुष्प जे एनने न्यायापव बहुत गंभीर वाच अन्य आ व्यास्पीट उपर थी एमने जे व्यास्पीच नी गरीमा राखीने जे वाद करवानी एना थी पन तकलिपवारी आपड़े तो खाली साम्पडीन आनंद कर लिदो पर एनने एक सब्द उचारता पेला केटलू मनन करू पेड़ुए अन्य एमा सवथी जटिल मा जटिल अग्रामा अग्रोज अवतार ले बुधावतार अन्य ये बुधावतार ने एमने एकली बदी रिते सरस्रिते न्या आ महान अवतार ने ज्याई ना आपी शकाई पर जारे एक दम सरण भासा मा अने एक दम बुध ने गरी मा थी अने व्यास्पीत नी गरी मा थी ले जिए समझाई हूँ एना माटे खुप-खुप आभारेम नो और बदाय आपड़े जे सामड़ी से क्या ते साचू समझी से नहीं तो एक खोटू एक प्रवेस्थी जाए तो इए आखी जिंगी पर पक्डिने बेठ हूरी है अने हाचू जे आपड़ा जीवन नी अंदर उत्तर वानूँचे इज आपड़े लईने जावानूँचे आ साथ दिवस नी अंदर टुक मा खाली एक लूज कई दों सम्म यहां अंदर कोई नी सारी जिये कोई शारी वृत्ती और सारी काई वाज चे ते आपने रदायमा उतार वानी और कई कटी वाज थे छोड़ी देवानी तो आपड़ू मन आनंद मार जेले मन जे आनं न्मार जेले ने तो एने पहें कोई कडियू पाःं आउतोज नसी और म यह आनंद मोई ने इज आनंद स्वरूपज प्रभू शे इज आपणा भेगो शे सर्वसे चाहम रदी सन्नि विष्टो भगवान बदाईने रदी माँ बेटो चे पसी प्रस्नत क्या शे अले कई पन आपणे जे बई आपणा जे परिवार शे इब दो आज एक तमने गिदो मनवनवन सीजिए और विजू के एक सरस्त टुकी वाद छे पर आपणा मुर्जी बापा ने कोई नहीं सामधे लिवाद करू कि मारा फादर जे अवार नवार मेडा उड़ो होई कि कोई पन जगाई होई बहु गवरव थी परम वैसले होई तो मारा बापा मुर्जी बाप पायम केता अने अमरी ओर खाना पीदों मारा दादा अने अजीत बाइना दादा बेई सगा भायू अले हमें काका भापना भायू मारा फादर अवार नवार केता कि मुर्जी बापा परम वैसले होई एक वखत कहीं ठग लोको सोनु वेच वाई वाई आ वेराल निवाद छ अने सोनु वेची गिया अले निया दो बगवान न एक दम बगवान न घरना माना शले त्यारे के ओटल न वेल गरे रसोई बनावानू कि दू तमे नंदिय नायाओ अने पाच्छा आओ अधल जमीन पछी जाओ इवकत ते रानी चाप शिक्काना मोटा रूप्या पहिशा अने अपेला इसो ना और इसोनु बापा ये आखो कोत्रो कुल साव अपरी नहीं तो इसोनु गड़े तैयारे रोल गोल नव नवन निकुरत अले इजि मोटो लोस मोटो लोस अले मोटो लोस गयो बदा भायु भेगा थिया अने फरियास के री चोर पकड़ाए गया पकड यह जर्वियात असे लेगें अन्य यह ना भागिनुव हुँपा यह है अले लेगें अले यह जोड़ी दिए अन्य फोर्श चैनि मुर्जी पाप्पाना पढ़िए अवा परम वैस्ने वह अमरा दादा आए नाजे वन्स एई जी हाईलू आवेशे लोई मा तही आशात्मिक निते काम थाई सके। दिली प्रगू अज दसरत्थ ने पांच मा राम त्यारे पांच मी पेटी ये राम पाई का। आए परिवार इस अधावरती रिये और भगवान कायम माते ये दिल खुलू और मोटू राखे आपयो प्रभू परातां। अरे प्रूब घृत्र अरे एक अन्तीम अनुमधन हम लेते हैं हम सबके बीच में हैं जो कि ब्रजवासी है और बहुत ही वरिष्ट बग्त है और इस ग्रेस लाल गोई प्रभुजी के फादर इनलो है यह हमारा सो भाग है कि प्रभुजी की उपस्तिती रही यहां पर साथ दीन से लगातार और ऐसे विश्णों का सानित्य उनके दर्शन हुए हम सबको मैं एवधन आई आऊए म immantra से स्व понравण यह एंति मनुमदन है इसके बाद हमारा जो सेश कारेका में उसको करेंगे फपत हम सबुझा बाएक रहे करेंगे फ्लिया रहे करिश्टाव हरे कृष्टाव रहे कृष्टाव ऑछा पर उटां तर सनक पर ईनक कृष्टा थृ रहे-कृणी और बहर ची नहां हरे रम रामutral हर्यल भी कर दिए रby선 नमों विष्णू पादया कृष्णा प्रिष्थाय भुतने श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी तिनामिले नमस्ते शारस्वधिदेवे गउरबानी पर्चारिने निर्विशेश सुन्यवादी पार्चातवदेश तारिने Jaisi Krishna Chetanya Prabhu Nityananda Shriya Dvaita Gadadhar Shriva Sadivar Bhakta Vrinda Are Krishna, Are Krishna, Krishna Krishna, Are, Are Are Rama, Are Rama, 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 Are Sadhu Sangha, Sadhu Sangha, Sarva Shastrakai Love Matra Sadhu Sangha, Sarva Shiddi Hai Sadhu Sangha Sabhi Shastrao Me Quehate Sadhu Sangha, Sadhu Sangha, Sarva Shastra Love Matra Sadhu Sangha, Sarva Shiddi Hai Khael, Ek Chhan Ke Liyabhi Sadhu Sangha Ho Jata Hai Sarva Shiddi Prapta Ho Jaya Jaisi Krishna Prabhuupad Prabhuupad Neu 1922 Me Guru Bhakti Shidhan Sarasidhi Ghoswami Khael Dho Meadit Sangha Prapta Kiya Tha, Or Ishi Sadhu Sangha Khael, Aajami Dikha Hai Sare Vishwami Prabhuupad Hare Krishna Mahamandr Ka Prashar Karthi Hai Tishe Sadhu Sangha Ka Mahatwa Hai Tishe Sadhu Sangha Ji Sriman Lalguin Prabhuupad कविभिरिधितं कलमशापपहं स्रवनमंगलां स्रीमधाततं भुविगृनंति थे भूरिदाजना वास्तों में अनक्षेत्र खोलने से कोई दानी नहीं बन जाता है कोई आश्रम खोलने से कोई दानी नहीं बनता है वास्तों में सबसे बड़ा दानी कौन है जो भगवत कथा देता है वो और जो भगवत कथा स्रवन करने का आउश्यर परदान करते हैं वही वास्तों में सबस बड़ा दैनी है। और विशी कथा सर्वन से क्या होता है। सारे भव रभ मीड जाता है और कृष्णा प्रेम प्राप्त होता है। कृष्ञ छूद्रिक्र इसले करने के लिए यपुड़काव। मूल क्या है शरवन तो ऐसी भगवत कथा का दो आईजन होता है तो इस आईजन के द्वारा जो हमारे रदे में जो कृष्णा प्रेम पड़ा हुआ है उसको अंकुरित करते है प्रगट करते है भगवत कथा तो खुब खुब धैन्यवाद श्रीमान लाल गोईन परभू और गगड़ा परिवार जिसने सारे वीशों में ये अवश्यर प्रदान किया वास्तों में ये सबसे बड़ा दान है सबसे बड़ा दानी गोप्या कहती है जो ब्रज में सर्वस्रेश भक्तों के रूप में परसूत है शी गोप्या मैं अनुरुत करना चाहता हूं श्रीमान लाल गोईन परभूत को कि ब्रियाद भागवतामरुत कभी नहीं लिया उसमें श्री शनातन गोश्वामी है उसने ग्रंध के रसना की है ब्रियद भागवतामरी तो ने सुना होगा नाम जब भागवत समापत होता है और तक्षक नाक दसने के लिए जब आते है परिक्सित महारास को उसके बीश में थोड़ा गैप होता है उसी समाई उनके माता उत्तरा दौड कर आती है परिक्सित महारास से अनुरत करती है यह बेटा तुमने साथ दिन में जो भागवत कता सुनी शुक्देव गोश्वमी से तो उसमें सार सार क्या है वो मुझे बताओं तो उसी समाई शुक्देव परिक्सित महाराज माता उत्तरा को बताती है और उसी परसंग को लेकर श्री शनातर गोश्व उसी गरंध में ब्रज वरिंदावन दाम की महमा और ब्रज वाश्यों की महमा प्रसूत किये है तो लाल गोविंद परभुन आस तक वो टर्स ने किये है पताने क्यों ने किये हूं तो कभी अशराय तो उसी को लेना चाहिए शारे गरंध ले लिया है यहां तक क्रिष्ण क अधिर अत्रामाः ने ले लिया है लेकिन भागवता मरित तस नहीं कि तो भागवता मरित इतना सुंदर गरंध है कि आप पढ़ेंगे या सूनेंगे तो इस भागवत को भी भूल जाएंगे यह सानातन गोष्वमी कर अगरशना है जो वर्तमान उमारे आचार यह सर्ड को करते हैं परदान करते हैं और जो ऐसा पागवत कथा का सरवन करने का आउश्यर परदान करते हैं यह वास्तों में सबसे बड़ा दानी है इसलिए सुद्गोवस्वामी कहते हैं कि तस्मात एकर मन्सो तस्मात मन्सो एकेन भगवान सात्वताम पती सुर्टेवे नित्यदा इसलिए हमेशा भागवत कथा सुनना चाहिए नित्यदा जो भगवान सात्वताम पती जो भगतों के पती है पालन करने वाले हैं ऐसे भगवान की कथा हमेशा सुनना चाहिए और यह से जो अ आवश्यर प्रदान करते हैं ऐसे आयोजन करके तो वास्तम यह सबसे बड़ा दानियत खुब-खुब हम अभर मानते हैं श्री गगड़ा परिवार का जैसे आयोजन करके सारे विश्यों में इस आवश्यर का प्रदान की है और खुब और विश्यों करके श्रीमान Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Rama Hare Baba Hare Heart चीलपरूपाद की जाय Hare Krishna बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस ग्रेस स्तत्वेता प्रभुजी का जो कि कई समय से कई सालों से यहाँ पर ब्रज में रहते हुए है यह ब्रजरस का अस्वादन कर रहे हैं और बहुत सुंदर प्रभु जी ने भाव फ्रस्तूत किया यहां पर तन्यवाद प्रभु जी और अब मैं निवेदन करता हूं हमारे उन वैश्णों से इनो जो हमारे गगड़ा परिवार के द्वारा आमंत्रित उनके जो कजिन्स ब्रदर है जिनको हमारे ये पांच भाई जो हमारे है राशेष्वर प्रभु हमारे अजीद प्रभु साथे साथे पांच भायों को एवं स्रीमान लाल गोई पुझी को ग्रीटिंग्स करना चाहते हैं ऐसे हमारे पहले तो निवेदन है हमारे इन गगड़ा परिवार के पांच भायों को कि आप सब यहां पर स्टे भाई भरत भाई और उनको ग्रीटिंग करेंगे और साथे साथ श्रेमान लाल गोई पुझी को भी समानित करेंगे आए महामन के सब्सक्राइब पुराओ आटी रंगाओ आद मुरे यादरे आद ओ याद मुरे यादरे आद एरिशक्की मंगल गाब गई दर्तियो मरस जाव रही प्रीवाओ उत्रेगी आज मेरे त्वीय की स्वारी आर कोई काज ललाब रही मोह का लाटि का लगाब रही उनके सबसे दिखूने तो क्यारे लक्षमी जी आद हो जर उतार हो आद मुरे यादरे यादरे आद मेरी सकीरी आरी कि अल्ए कीरी आद मुले यादरे यादरी दिखूने यादर वीक यादरे यादर आराव आराव कर दो कर दो पियू पियू पपया बोले कुहु कुहु कोया न बोले पियू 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 पपया बोले कुहु कुहु कोया न आंगन आंगन परियोन घेरा आनंग आगन परियोन गेरा आज बुरे परिया घर यावे आज बुरे परिया घर यावे आनाद नाद बजाओ सब मिलगर आनाद नाद बजाओ सब मिलगर आज बुरे परिया घर यावे आज बुरे परिया घर यावे आज बुरे परिया घर यावे आज बुरे घर यावे मारू मन मोर्ब नीथन गाट करे मारू मन मोर्ब नीथन गाट करे मन मोर्ब नीथन गाट करे मारू मोर्ब नीथन गाट करे मारू मोर्ब नीथन गाट करे मारू मोर्ब नीथन गाट करे किया पूरे परिवार का आईए आगे के परिवार को हम क्रम को आगे बढ़ाएं आगे का जो क्रम है हमारा आप सभी जानते हैं कि श्रीमत भागवतम अपने आप में पूर्ण है संपूर्ण है और हर व्यक्ति को दिशा देने में उनके जीवन को आगे ले जाने में पूर्ण तरीके से पूर्ण है पर अगर ये श्रीमत भागवतम हम His Grace लाल गोविन प्रभुजी के मुखारविन से श्रवन करते हैं तो इस बात की गैरेंटी है कि जो परिवर्तन का फेज है और दिशा मिलने का फेज है इसको बुलट ट्र और रोकेट की जो स्पीड होती है उससे मिल जाता है और प्रभुजी से भागवत कता श्रवन कर पूरे विश्ववर में अनेकों ने हरिनाम की शरण ग्रेंड की है और कई सेवां में आगे बढ़ रहे हैं इसी तरह के से ये आज जब भागवतम आज वीराम होई है साथव हरिनाम की महिमा भी हमें सुनाई और सुन्दर कथा के साथ साथ तो इस कथा से प्रेरित होकर और हरिनाम की महिमा को सुनकर इस कथा के दौरान भी अनेकों लोगों ने हरिनाम की शरण ग्रेंड का निश्चे लिया है तो यह बहुत बड़ा सुन्दर परिवर्तन अनेक भक् करेंगे मंचों इस मंच पर उन भक्तों को जिन्होंने आज हरी नाम की शरन ग्रेन करने का निश्चे किया है और आगे संकल्प करने जा रहे हैं किस तरह किसे हरी नाम और कितना हरी नाम करेंगे तो हम इस क्रम को आगे बढ़ा रहे हैं हरी नाम का क्रम को तो हम आमंत्रित करने जा रहे हैं सर्व प्रतम अजीद प्रभुजी को अजीद भाई को जिनों निश्चे किया है कि हरी नाम की शरण ग्रहन कर आगे बढ़ेंगे वो अल्रेडी अनिनाम में लगे हुए हैं लेकिन और दिर्टा से और सुन्दर तरीके से आगे अपने निश्चे को आगे बढ़ाएंगे तो आईए मैं अमंत्रित कर रहा हूं हजीत प्रभुजी को करते हैं उनसे डबल हरे क्रिष्णा हरे क्रिष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे शिलप्रपाद की जय मैं क्रम से नाम बुलाते जा रहा हूं सभी उपर आते जाएं आगे आएं पुष्पा बेन कमलेश भाई कि पुश्पा बेन कमलेश भाई कमलेश भाई कमलेश भाई कमलेश भाई आज क्या संकल्प आप हमें बताएं कि कितनी माला का वरत आप ले रहे हैं यहां से के संकल्प कर रहे हैं कि हरी पूर्ल यहां कमलेश भाई ने व्रट लिया एक माल यांग जहाउड ले रहे है को पुश्बा बिन है माधा जी आपका क्या संक्कल्प है कि किसानी माला से बना दर्ट में ले एक तर र्योक मादा जी 12 माला ऑप डूर्त ले रहे हैं और लोर। से करेंगे इसका हरे कुछना मैयूर भाई बिजल बेन अगर भाई प्रहुजी आप अपना संकल्ब बताएं कि कि न वरत ले रहे हैं आप हरी बोल मैयूर भाई या सोला माला चांट करने का वरत ले रहे हैं यापर बीजल बेन मताजी फ्लीस हरी भूल भीजल बेन मताजी यापर वॉला माला ॥ यहां पर सोला माला का वरत करें यह थैन दोन्हान जनमे भाई और भीजल बेन हरी बोल हरी बॉल रही बोल यह बहुत सुन्दर संकल भिया जा रहा है वकतों दूआ तो सबका उट्सा बढ़ाएं हरी बोल हरी बोल बोल कर इंदू बेन हंसा बेन इंदू बेन हंसा बेन प्रतिबा बेन उपर मंच पर बदा रहें प्रतिबा बेन इंदू पर माता जी कम से कम तीन माला का संकल प्रत ले रहे हैं लेकिन उससे ज्यादा कई प्रयास करेंगे यहांपर आये माता जी अरे किष्णा हंसा माता जी यहांपर आज ज्यादा से ज्यादा माला चैंट करने का वरक ले रही हैं यहांपर के पूर्न प्रयास करेंगी के सोला तक पहुंचेंगे यहांपर हरी बोल प्रतिवा माता जी यहांपर तीन माला चैंट करने का वरत ले रही हैं यहांपर बहुत सुंदर संकल आगे हिनल भाई, हिरेन भाई, मादवी बेन आते जाहिए चलिए यहांपर नाम में देर हो रही है आप बोलते जाहिए कौन कौन है आप आते जाहिए ग्रम से हरी बोल, माता जी यहांपर पांच माला चैंट करने का वरत ले रही है हिनल प्रभुजी हिनल प्रभुजी है यहांपर पांच माला का संकल कर रहे है हिरेन प्रभु जी यहाँ पर पांच माला का संकल्प कर रहे हैं आपर पांच माला जाप करेंगे आज से साथना मादा जी यहाँ पर ज्यादा से जाद है लेकिन कम से हम साथ माला का संकल्प कर रहे हैं आपर हरी बोर प्रणवी माता जी आपर आज तीन माला जाप करने का संकल्ब ले रही है हरी बोल श्रेया माता जी आपर तीन माला जाप करने का संकल्ब ले रही है आज प्रवीना माता जी आपर एक माला जाप करने का संकल्ब ले रहे हैं आपर प्रिती माता जी आपर दो माला चैन्ट करने का संकल्ब ले रहे हैं आपर उर्मीला माता जी आपर पांच माला जाप करने का संकल्ब ले रहे हैं पॉर्फिन काुए याँज पर पांच महलेरा जाबनागे और κुछ करने का संकी बढूर मुदे ले लठ कर सेथूर भावन हरी बजर हुष सब्सक्राइब बंसी माता जी यापर तीन माला जाप करने का संकल्ब ले रही है आज तीन माला जाप बंसी माता जी के लिए हरी बोर भक्ती माता जी यापर आज एक माला जाप करने का संकल्ब कर रही है लेकिन उसको निरंतर आके बढ़ाएंगी हरी बोर रेनुका माता जी यहाँ पर एक माला जाप करने का संकल्प ले रही है हरी बोल गाहितरी माता जी यहाँ पर चार माला जाप करने का संकल्प ले रही है हरी बोल दवल प्रभु जी यहाँ पर दो माला जाप करने का संकल्प ले रही है हरी बोल आनन प्रभु जी आपर दो माला जाप करने का संकल्ब ले रही है हरी बोल सुरे का माधा जी आपर दो माला जाप करने का संकल्ब ले रही है हरी बोल हरी बोल अशोक कुमार प्रभुजी यहाँ पर एक माला जाप करने का संकल्प ले रहे हैं आज से हरी बोल हरी बोल बनवारी लाल प्रभुजी यहाँ पर एक माला जाप करने का संकल्प ले रहे हैं बनवारी लाल प्रभुजी एक माला जाप करने का संकल्प ले रहे हैं प्रेम लता माता जी ने यहापर एक माला जाप करने का संकल्प लिया है लेकिन उपर आ नहीं सकते हैं तो उनके भाई यहापर उनकी जगे ले रहे हैं यहापर रेखा माता जी आपर तीन माला जाप करने का संकल्प ले रही है वरत ले रही है हरी बोल करके इन भक्तों का उत्सा बढ़ा है हरी बोल मीनाक्षी माता जी आपर आज दिर्टा से सोला माला जाप करने का संकल्प ले रही है सोला माला जाप करेंगी इनका हरी बोल बोल के इनका उत्सा बढ़ा है हरी बोल हरी बोल हरी बोल हनसा माता जी तीन माला जाप करने का संकल्प ले रही है हरी बोल अच्छे से जाप में लगी हुई है लेकिन और अच्छे से कर सके दिर्टा से कर सके यहां प्रभुजी के आशा अशिर्वाद लेकर और दिर्टा से अच्छे से जाप को आगे बढ़ाएंगे हरी को आरती माता जी सोला माला जाप दिर्टा से अच्छे से करने के लिए आसे संकल्प ले रही है हरी बोल अनुपुमा माता जी सोला माला जाप करने का दिर्टा और निश्ये कर रही है अच्छे से इसमा माता जी आज से तीन माला जाप करने का संकल्प ले रही है हरी बोल कुण्ड लदा मादा जी यहां आज से पूरी दिर्टा से अच्छे से सोला मला जाप करने का संकल परत ले रही है हरी बोल हरी बोल प्रफूल प्रभूजी एक माला से शुरुआत करके आगे अपने संकल्प को आज आगे बड़ा रहे हैं एक माला से शुरुआत करेंगे हरी बोल निरश प्रभूजी यहां पर आज एक माला जाप करने का वरत ले रहे हैं एक माला से शुरुवात करेंगे हरी बोल, हरी बोल ये नए यंग जनरेशन है जो आगे आज इंदे परिवर्तन इनका हो रहा है और प्रभुची से संकल्प ले रहे हैं यहाँ पर तो आज यहाँ पर इनका उत्सा बढ़ा हैं हम लोग हरी बोल, हरी बोल रामानद प्रभुची यहाँ पर आज से दृटता से और अच्छे से सोला मला जाप करने का संकल्प ले रहे हैं सोला मला जाप अच्छे से करेंगे रामानद प्रभुची हरी बोल कुसुम वियारिनी माताजी आज यहाँ पर संकल्प कर रहे हैं कि प्रभुची के आशिरवाद से सोला मला जाप दिर्टता से और बहुत अच्छे से आशे करेंगे हरी बोल जैश्री माताजी यहाँ पर एक बहुत ही सुन्दर संकल्प रत कर रहे हैं कि एवरी डे यह एक माला का जाप करेंगी लेकिन मंगला अरती रोज करेंगी तो मंगला अरती और एक माला जाप कर रताज ले रही है हरी बोल हरी बोल हरी बोल आज हमारे बीच एक डिवोटी है रेशु माताजी रेशु माताजी आज हमारे बीच हमारे जूम परिवार की डिवोटी है रेशु माताजी जो हत्रस से बिलॉंग प्रिज के अरिया से बिलॉंग करती है आज इनका जन्न दिवस है तो इनको मैं रोत करूँगा मंच पर आकर प्रभुजी से आशिरवाद ग्रेंड करें तीन बार हरी बोल बोलेंगे आज इनके जन्न देवस के लिए हम इनको शुब कामना के दौर पर हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल जन्दिस्क की हर्दिक शुक्तामना है मतलची हमारे म्यूजिक टीम में से मेवल प्रभु आज से तीन माला जाप करने का दरिट निश्चे है संकल्ब ले रहे हैं और कोई चुक है यहां पर आज संकल्ब ववरत लेने के लिए को रह गया हो तो अगर पासव दिखाई हो हुआ कि अ आरती कि थाली बी रेडी कर रहा है आगे क्रम में हम श्रीमत भागवतम की आरती होगी आरती यती पावन पुरान के आरती यती पावन पुरान के पी धार्म भापी ज्यान खान के मापुरान भागवत निरमला शुकम कभी गलित निगम खलक पला परमानन्द सुधार समय पन पीलारती रसरस निदारती आरती यती इकले वाला मथले धिताब निवारे ने जन्मम्रोच्यू मयां भवभय हारे शेवात सतत सकले सुपेकारे सुबै होश भी हरी चरिते नानन्दे विशय बिला निमोग भी नाशने दिमल बिला निवेक विगाशने भगवत तत्त रहस्य प्रकाशन परम जोधि मरमार्व ज्यानन्दे आरवियते बाख परमहन सेमूने बन उललाशने रसिकरदय रसे रास बिलाशने मुक्तृ मुक्ती रती प्रेम सुधासि तायति मुंजन पियस्व advent te हरे कृष्णा, आरे कृष्णा कृष्णा, कृष्णा, आरे हने Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Krishna स्विनुर्भावर्मावुणान व्रंत की जैं, स्वेल्व प्रौपाद की जैं, मिते गोर प्रमानंदे हरी